हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में आज हम जानेंगे बिजी एक्सप्रेस के बारे में। बिजी अकाउंटिंग इन्वेंट्री एक सॉफ्टवेयर है जिसमें जो बिजी का एक्सप्रेस मॉडल है वो बिल्कुल फ्री है, हंड्रेड परसेंट फ्री है, जिसमें आप अपनी परचेज एंट्री कर सकते हैं, सेल एंट्री, अकाउंटिंग, इन्वेंट्री, ये सारी चीजें इसमें अवेलेबल है कुछ लिमिटेड फीचर के साथ में। तो दोस्तों इसी चीज को हम जानेंगे कि कैसे डाउनलोड करते हैं और कैसे अपने सिस्टम में इसको रजिस्टर्ड करें ताकि हंड्रेड परसेंट जो है ये सॉफ्टवेयर फ्री रहे और हम इसमें इनवॉइसिंग कर सकें, अपनी परचेजिंग को मेंटेन कर सकें और जो भी हमारे पास आइटम्स है उसे बनाकर हम उसकी बिलिंग कर सकें। तो दोस्तों बने रहे मेरे इस वीडियो में और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि एक्सप्रेस मॉडल से रिलेटेड जितनी भी जो आगे की वीडियोज है कि कैसे आपको परचेज एंट्री, सेल एंट्री और कैसे आपको इसमें इन्वेंट्री सारी करनी है और जीएसटी रिपोर्ट अपनी जनरेट कैसे करनी है, तो ये सारी चीजें जो है इस चैनल पे हम जानने वाले हैं, तो जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों जैसे ही आप आएंगे, मैं शुरू से आपको बता देता हूं, जैसे आप पहले गूगल ओपन करेंगे, गूगल पे आप टाइप करेंगे बिजी और एंटर करेंगे और सबसे पहली ही वेबसाइट आपको यहाँ पे दिखेगी जिसका यू आर एल लिंक है बिजी डॉट इन। आप इस पे जा सकते हैं और इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो आपको प्रोडक्ट का सेक्शन दिखाई देता है पहले नंबर पे, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है जो कि यहाँ पे शो हो रहा है बिजी एक्सप्रेस, आप इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप जैसे ही स्क्रॉल डाउन से आप नीचे करेंगे तो यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन है, आप इस डाउनलोड पे क्लिक करें। अब डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है ऑप्शन मिलेगा डिटेल डालने का कि आपका मोबाइल नंबर क्या है और आपका ईमेल आईडी और किस कंट्री से आप जो है यहाँ पे हैं, तो ये आपको बताना पड़ेगा। तो दोस्तों मैं जल्दी से डिटेल इसमें फिल कर देता हूँ और उसके बाद आगे का स्टेप देखते हैं। तो दोस्तों डिटेल डाल दी, उसके बाद हम सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद दोस्तों आपको जो है वेट करना है, जैसे ये सबमिट हो रहा है। डिटेल सबमिट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है एक ऑप्शन शो होगा क्लिक here to download, आपको इस पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कि मैं इस पे सेव करता हूँ तो अब ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया। लगभग साठ एम बी की फाइल है, मैं अगर दिखाऊं आपको तो ये देखिए साठ एम बी की फाइल है जो कि डाउनलोड हो रहा है। तो दोस्तों डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है हमारा बिजी जो है जो हमने डाउनलोड लगाया था। अगर दोस्तों इसमें ऐसा आपको कुछ शो हो रहा है तो मतलब ठीक है, अगर ऐसा शो नहीं हो रहा यानी कि विनरार आपके पीसी में नहीं है तो उसको कैसे डाउनलोड करते हैं और कैसे उसे इंस्टॉल करते हैं, तो इसकी वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है, तो मैं उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूंगा, जाके आप देख सकते हैं। अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे जो आपने डाउनलोड किया है तो इस तरीके से ये ओपन होगा। आपको यहाँ पे डबल क्लिक करना है और डबल क्लिक करने के बाद आपके सामने एक सेटअप ओपन होगा। आपको वेट भी करना है, जैसे कि अभी ये देखिए यहाँ पे शो हो रहा है स्टार्ट होना।
उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक्सेप्ट करना है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, और उसके बाद फिर से नेक्स्ट करना है और फिर उसके बाद दोबारा से आपको नेक्स्ट करके इंस्टॉल कर देना है। अब ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया है। और दोस्तों जब इंस्टॉल कंप्लीट हो जाएगा तो आपको फिनिश पे क्लिक करना है और फिनिश पे क्लिक करने के बाद आपको मिनिमाइज कर देना है। फिर उसके बाद आप देख पाएंगे कि आपके डेस्कटॉप पे एक ऐसा आइकन बन जाएगा बिजी एक्सप्रेस इक्कीस। आपको इस पे डबल क्लिक करके ओपन कर लेना है। अब जैसे ही दोस्तों इस पे क्लिक करेंगे तो देखिए अभी भी ये जो सॉफ्टवेयर है आपका रजिस्टर्ड नहीं हुआ है। मतलब भले ही ये फ्री है, हंड्रेड परसेंट फ्री है, लेकिन आपको एक रजिस्ट्रेशन करना है और रजिस्ट्रेशन करने के बाद एक अटैचमेंट फाइल आएगा उस रजिस्टर्ड मेल आईडी पे जो आपने डाला होगा या डालेंगे आप। अब तो जैसे ही मैं इस पे क्लिक करूंगा, सबसे पहले आपको इस पे येस पे क्लिक करना है सॉफ्टवेयर ओपन करते के साथ। तो मैंने येस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना नाम डालना है। मान लो मैंने यहाँ नाम डाल दिया सपोज अंकित। के बाद दोस्तों एंटर एंटर करके ओके पे आपको एंटर करना है। अब जैसे ही आप ओके पे एंटर करेंगे आपको वेट करना है। हो सकता है कि आपका इंटरनेट स्लो हो तो यहाँ पे आपको एक मिनट का भी समय लग सकता है और कुछ सेकंड का भी। जैसे कि यहाँ पे हमें कुछ ही सेकंड का समय लगा है और यहाँ पे ये डन हो चुका है। अब यहाँ से तो दोस्तों ये रजिस्ट्रेशन डन हो चुका है, लेकिन अभी भी एक स्टेप रह गया है। आप इसको ओके करें और इसे भी ओके करें। अभी भी आपका रजिस्टर्ड नहीं हुआ है। अगर आप देखेंगे ध्यान से ऊपर की साइड में तो डेमो कॉपी लिखा आ रहा है। आपको सॉफ्टवेयर को बंद करना है और इसे स्केप करना है। अब आपको जाना है जो ईमेल आईडी अपने यहाँ पे मेंशन किया है उस ईमेल आईडी को ओपन करना है। जैसे कि मैंने सबसे पहले ओपन कर रखा है। एक ऐसा आपके पास मेल आएगा जो कि आप यहाँ देख पा रहे हैं कि ये मेल है और यहाँ लास्ट में एक अटैचमेंट फाइल है। आप इस अटैचमेंट फाइल को डाउनलोड करें। जैसे मैंने डाउनलोड पे क्लिक किया और सेव करा। अब जैसे ही ये फाइल डाउनलोड होगी दोस्तों, अब इसको शो इन फोल्डर करें। सबसे पहले शो इन फोल्डर करने के बाद राइट क्लिक करके इस फाइल को क्या कर लें आप, कॉपी। और अब दोस्तों अब जाएंगे अपने this PC में। जैसे ही this PC में जाएंगे आप, देखिए यहाँ पे this PC लिखा हुआ है। मैंने किसी भी फोल्डर पे क्लिक कर दिया और this PC पे क्लिक किया। यहाँ पे आपको जाना है दोस्तों सी ड्राइव में। अब जैसे ही आप सी ड्राइव में जाएंगे तो जो आपने इंस्टॉलेशन किया था उसका फोल्डर बनेगा बिजी विन के नाम से, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। अब इस बिजी विन के अंदर हम डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे राइट क्लिक करके उस फाइल को पेस्ट कर देंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे पेस्ट हो चुका है। अब मैं इसे क्लोज कर देता हूँ और सॉफ्टवेयर को दोबारा से ओपन करता हूँ। और दोबारा ओपन करने के बाद दोस्तों इसे हम कर देते हैं don't show. ये बस यही कह रहा है कि आ, अब अगर आप इसको बाय करते हैं तो और भी आपको नए फीचर्स मिलेंगे इस तरह के। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे कोई भी डेमो कॉपी ऊपर लिखा नहीं आ रहा, यानी कि अब हम इजी वे में अपने काम कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्रिएट कंपनी पे क्लिक करना है और ये जो मैसेज शो होगा अब आपको दूसरी बार में इसे नो कर देना है, नो पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे सपोज मैंने फॉर्म बना दिया अंकित एंटरप्राइजेस, कंपनी का नाम डालना है और उसके बाद यहाँ पे जो भी आपका स्टेट है वो डालेंगे। और बुक कीपिंग आपको कब से करनी है, जैसे दो हज़ार तेईस चौबीस का जो चल रहा है फाइनेंशियल ईयर, अभी जो करंट हम बात कर रहे हैं तो दो हज़ार तेईस यहाँ पे एक अप्रैल दो हज़ार तेईस लेंगे।
अब उसके बाद दोस्तों आपकी इंडस्ट्री क्या है यहाँ पे डाल सकते हैं कि आपकी एफ एम सी जी है, जैम है, इंजीनियरिंग है, क्या है, जो भी इसमें ऑप्शन दे रखे हैं आप जिसमें भी आते हैं उस पर क्या करेंगे, एंटर करेंगे। अब मैं इसमें चेक करता हूँ कोई कॉमन सा, इसमें जैसे कि मेडिकल, एम एस एम ई, आपको यहाँ पे लेना है एम एस एम ई। अगर आप कोई अदर ट्रेड लेते हैं, हो सकता है कि सॉफ्टवेयर ये आपका पेड वर्जन मांगे आपसे, आप यहाँ पे एम एस एम ई पे एंटर कर दें। तो दोस्तों मैं एक बार फिर से दिखा देता हूँ कहाँ पे ये ऑप्शन पूछेगा आपसे। ये इंडस्ट्री टाइप में पूछेगा और यहाँ पे सिलेक्ट करना है आपको एम एस एम ई। तो मैंने यहाँ पे एम एस एम ई सेलेक्ट कर लिया। जो भी चल रहा है दोस्तों लाइव चल रहा है, अभी भी ये डेमो कॉपी में नहीं है, सॉफ्टवेयर हमारा रजिस्टर्ड हो चुका है। और ये जो फर्म है ये बता दिया आपने, आप सर्विस प्रोवाइडर हैं, ट्रेडर हैं, क्या है, तो जो भी है आप ट्रेडर लें। मैन्युफैक्चरिंग बिल्कुल सिलेक्ट ना करें इसके अंदर। और जो भी इसका एड्रेस है दोस्तों, एड्रेस के लिए देखिए चार लाइनें यहाँ पे आपको मिलती है। जो भी आपका पिन कोड है पिन कोड डाल देंगे और यहाँ पे आप मोबाइल नंबर डालेंगे, जैसे जो भी आपका मोबाइल नंबर है एक दो जो भी आप डालना चाहें, और जो भी आपकी ईमेल आईडी है ईमेल आईडी यहाँ मेंशन कर देंगे। यहाँ पे दोस्तों अकाउंटेंट और यहाँ पे सी ए की डिटेल मैंडेटरी नहीं है, आप चाहें तो डाल भी सकते हैं, आप चाहें तो ना डालें। अगर आप प्राइवेसी रखना चाहते हैं कि मेरे अकाउंटेंट या सी ए की डिटेल इनके पास क्यों रहनी चाहिए, तो आप चाहें तो इसे खाली छोड़ सकते हैं, कोई मैंडेटरी नहीं है। और बाकी चीजों को आप बाय डिफॉल्ट करें। और यहाँ पे दोस्तों आपको वैट लेना है, जीएसटी लेना है, वो सिलेक्ट करके आप यहाँ पे अपना जीएसटी नंबर डाल दें अगर है आपके पास तो। यदि आपके पास जीएसटी नंबर नहीं है, जैसे कि मैंने बताया एम एस एम ई है, तो बहुत सारे ऐसे बिजनेस है जो विदाउट जीएसटी काम कर रहे हैं, जैसे कि गवर्नमेंट ने कहा भी है जिनका टर्नओवर बीस से चालीस लाख है तो वो विदाउट जीएसटी भी काम कर सकते हैं, तो उस वाले पर्सन को ये नो कर देना है। और यदि आपके पास जीएसटी है तो यस करना है। उसके बाद दोस्तों आपको एंटर एंटर करके इसको सेव कर देना है। अब देखिए सेव होने के लिए जो भी इसमें सेकंडों का समय लगेगा दोस्तों, कभी कभी क्या होता है इसमें एक मिनट का भी समय लग जाता है, तो आपको पेशेंस रखना है। अब देखिए ये कंपनी क्रिएट हो चुकी है, मैंने एंटर किया। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि आईडी पासवर्ड रखने का भी आपको ऑप्शन मिल रहा है कि जैसे ही सॉफ्टवेयर ओपन हो तो आईडी पासवर्ड का एक ऑप्शन हो, तो ये भी आप कर सकते हैं। तो जैसे कि मैं चाहता हूँ कि बिल्कुल मेरे से पूछे, तो मैंने यहाँ पे आईडी पासवर्ड रख दी। सपोज यहाँ पे मैंने आईडी रख दी अपनी एई, पासवर्ड भी रख दिया एई और एई। तो यहाँ सुपर यूजर नेम में आपको आईडी डालनी है और पासवर्ड और रीचेक पासवर्ड में दोनों में पासवर्ड सेम डालना है। उसके बाद आपको एंटर कर देना है। अब देखिए दोस्तों ये जो ऑप्शन आएगा आपके पास, जैसे कि आप देख पा रहे हैं अदर ट्रेड, ये सारी चीजें जो ऑप्शन आएगा, तो इसे कुछ नहीं करना, एग्जिट करना है। अब देखिए दोस्तों अब हमारा जो एक्सप्रेस मॉडल है बीजी का वो बिल्कुल एक्टिव है। अगर हम कोई भी इनवॉइसिंग करते हैं या कुछ भी काम करते हैं तो हमें कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं आएगा कि ये डेमो कॉपी में है या हमारे बिल पे कहीं पे भी ये लिखा नहीं आएगा कि जो हम बोलते हैं ट्रेडमार्क, ऐसा कोई भी ट्रेडमार्क नहीं आएगा। मैं आपको इसमें एक जल्दी से इनवॉइस भी जनरेट करके दिखा देता हूँ, जिससे क्या है आप देख सके। जैसे कि अभी कोई आइटम नहीं है, मैं एक डेमो आइटम बना देता हूँ। तो दोस्तों मैंने जल्दी से इसमें एक डेमो आइटम बना दिया और मैंने क्वांटिटी डाल दी दो।
और उसके बाद प्राइस मैंने कर दिया इसका हंड्रेड रुपीज और उसके बाद मैं इसको कर देता हूँ अप्लाई टैक्स और सेव। ये दोस्तों बिल हम इसलिए बना रहे हैं ताकि हम देख सकें कि हमारे बिल पे कुछ ऐसा तो लिखा नहीं आ रहा प्रोवाइडेड बाय या कुछ ऐसा वाटरमार्क, तो हम इस पे पहले यस करते हैं, फर्स्ट इनवॉइस बना के इसको सेव। तो ये देखिए दोस्तों ये आपका इनवॉइस है और इस पूरे इनवॉइस में कहीं पे भी नहीं लिखा कि प्रोवाइडेड बाय बिजी। ये तो जो आप देख पा रहे हैं ये तो लेजर है, हमने पार्टी का नाम बिजी सिलेक्ट किया है, बाकी कहीं पे भी जो है दोस्तों ये शो नहीं हो रहा कि यह सॉफ्टवेयर बिजी की तरफ से प्रोवाइडेड है या वाटरमार्क है, कुछ भी ऐसा ऑप्शन यहाँ पे नहीं आ रहा। तो आप इजी वे में जो है इसे यूज कर सकते हैं। पर दोस्तों इसे यूज कर सकते हैं अगर आपका टर्नओवर डेढ़ डेढ़ करोड़ तक है पूरे साल में। जैसे ही डेढ़ करोड़ से ऊपर की ट्रांजेक्शन इसमें आपकी होती है तो ये सॉफ्टवेयर आपको फिर बाय करना पड़ेगा। तो दोस्तों इस चीज का बस ध्यान रखें, जितने भी आप जो इनवॉइसेस जनरेट करें तो डेढ़ करोड़ से कम के होने चाहिए। बेसिकली ये जो एडिशन रखा गया है ये एम एस एम ई के लिए रखा गया है जो बहुत स्मॉल बिजनेस है और इनवॉइसिंग करना चाहते हैं। I hope दोस्तों कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा कैसे बिजी को बिजी एक्सप्रेस को हमें डाउनलोड करना है, कैसे रजिस्टर्ड करना है, कैसे हम इसको जो है यूज कर सकते हैं। अभी तक हमने इतनी चीजें जानी कि कंपनी कैसे क्रिएट करना है और इनवॉइस वो भी शॉर्टकट में। तो दोस्तों आप बने रहे मेरे इस वीडियो में और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि अब इसकी वीडियो कंटिन्यूअसली आपको मिलने वाली है कि कैसे आपको इसमें परचेज एंट्री करनी है, कैसे सेल एंट्री करनी है, कैसे आइटम बनाना है, कैसे पार्टियां बनानी है आपको, और साथ साथ कैसे उसकी अकाउंटिंग भी मेंटेन करें हम। जैसे हमने किसी को भी इनवॉइस शेयर किया, उसका जो भी बैलेंस है, क्या बैलेंस है, अकाउंट स्टेटमेंट, तो हम कंप्लीट इन सभी चीजों के बारे में जानने वाले हैं। तो दोस्तों आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें। अगर दोस्तों कोई क्वेश्चन है आपका तो जरूर मुझे कमेंट के थ्रू आप बता सकते हैं। बाकी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके आप रखें।
हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में आज हम जानेंगे कि कल जो आपने जाना था कि कैसे हमें बिजी एक्सप्रेस यानी कि जो hundred percent free billing software है उसको कैसे इंस्टॉल करें और इंस्टॉल करने के बाद कैसे हम उसको जो है कंपनी क्रिएट करके रेडी करें। तो यहाँ तक तो कल आपने रेडी कर लिया था। अगर दोस्तों आप नए हैं, आपको नहीं पता कि Busy Express free billing software है, तो आप पिछली वीडियो जाके देख सकते हैं और वहाँ पे सीख सकते हैं कि कैसे आपको डाउनलोड और कैसे इंस्टॉल करना है। उसके बाद दोस्तों ये वीडियो आप कंप्लीट देख सकते हैं जिसके बारे में हम जानेंगे कि कैसे आपको आइटम ऐड करना है और कैसे आपको अपनी पार्टियां ऐड करनी है। अब पार्टी में आपकी सेल की पार्टी भी होगी और परचेज की भी पार्टी होगी, तो ये दोनों ही चीज इस वीडियो में आज हम समझने वाले हैं। तो बने रहे मेरे इस वीडियो में और अगर आप नए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि कंप्लीट इस free billing software की आपको ट्यूटोरियल मिलने वाली है। स्टेप बाय स्टेप आप सीखने वाले हैं तरीके से, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।
तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसे ही मैं अपनी कंपनी पे एंटर करता हूँ, अब यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे हैं। तो कल मैंने आपको बताया था कि अगर आपको अपनी नई कंपनी क्रिएट करनी है तो क्रिएट न्यू कंपनी पे आप कर सकते हैं, अदरवाइज आपने कंपनी बना ली है तो आपको ओपन कंपनी करना है। अब जैसे ही आप ओपन कंपनी करेंगे तो देखिए यहाँ पे आपकी कंपनी शो हो गई। आपको ड्रॉप डाउन से यानी कि नीचे जो डाउन वाला बटन होता है उसे प्रेस करके एंटर करेंगे और एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे पासवर्ड डालना है। जैसे कि हमने जो कल पासवर्ड डाला था वो हम मेंशन कर देते हैं और उसके बाद आपको एंटर करना है। यूजर नेम और पासवर्ड दोनों डालना है आपको। अब जैसे ही दोस्तों आप सॉफ्टवेयर को ओपन करेंगे यानी कि कंपनी को ओपन कर लेंगे तो इस तरीके का आपको इंटरफेस नजर आएगा। अब इस वीडियो में सबसे पहले हम क्या सीखने वाले हैं कि, और शुरुआत ही जो है हमारी यहीं से होती है कि अब हम इसमें आइटम को कैसे ऐड करें, अब हम इसको जितनी भी जो हमारी सेल परचेज की पार्टी है हम उसको कैसे ऐड करें। तो ये दोनों ही पार्ट इस वीडियो में हमारे कंप्लीट होने वाले हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक मास्टर का मेनू है। अगर आप मान लीजिए कहीं और भी चले जाते हैं तो आपको एडमिनिस्ट्रेटर के मेनू में आना है और एडमिनिस्ट्रेटर के मेनू में आने के बाद मैं आपको दिखा भी देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ऊपर जो है पूरा मेनू का सेक्शन है, ये एडमिनिस्ट्रेटर है, ट्रांजेक्शन है, डिस्प्ले है। हम डेली बाय डेली इन सारी चीज़ों को सीखेंगे, समझेंगे कि कैसे ये यूज होता है। पर फिलहाल जो आज हमारे सेशन में है वो ये है कि कैसे हम अपने आइटम को ऐड करें जो आपको मिलेगा एडमिनिस्ट्रेटर के मेनू में। तो आपको एडमिनिस्ट्रेटर के मेनू में आना है, मास्टर पे एंटर करना है। अब देखिए जैसे ही आप मास्टर पे एंटर करेंगे तो यहाँ पे और भी डिटेल ओपन हो गई है। पर दोस्तों यहाँ पे हमें स्टेप बाय स्टेप जानना है, इतनी डिटेलों को हमें नहीं जाननी। तो सबसे पहला ऑप्शन क्या है, अकाउंट्स का है। अगर आपको अकाउंट्स क्रिएट करना है, जैसे हमें सेल की पार्टी, परचेज की पार्टी, इसको पार्टी भी बोलते हैं, लेजर भी बोलते हैं, अकाउंट्स भी बोलते हैं, तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पे अकाउंट्स में मिलने वाली है। पर इससे पहले हम जो समझेंगे वो समझेंगे आइटम को। और आइटम क्या है, जो भी हमारे पास प्रोडक्ट होते हैं जिसको हम सेल परचेज करते हैं, ये सारी चीजें होती है। तो उसको आइटम भी बोलते हैं, प्रोडक्ट भी बोलते हैं, स्टॉक भी बोलते हैं, इन्वेंट्री भी बोलते हैं। तो इन सबके मतलब जो है एक ही है। यहाँ पे जो बना हुआ है वो आइटम के नाम से बना हुआ है। तो आपको कैसे एडमिनिस्ट्रेटर के मेनू में आना है, मास्टर पे एंटर करना है और एंटर करने के बाद आपको आइटम पे एंटर करना है। आइटम पे एंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन नजर आएंगे और यही नहीं, आगे आप जितनी भी चीजें सीखने वाले हैं हर जगह पे आपको तीन ऑप्शन नजर आने वाले हैं, ऐड, मॉडिफाई और लिस्ट। ऐड का मतलब है कि नई चीज कोई ऐड करना चाहते हैं वो, और मॉडिफाई का मतलब है कि आपने पहले ऐड तो कर दिया था लेकिन अब उसके अंदर कुछ चेंजेस करने हैं तो उसके लिए आपको मॉडिफाई करना है। और लिस्ट कि आपने जितनी भी एडिंग करी है प्रोडक्ट को उसकी लिस्ट आप एक साथ देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या समझेंगे, ऐड। तो ऐड पे आप एंटर करेंगे। अब ऐड पे एंटर करते ही यहाँ पे आपको एक फॉर्म शो हो जाएगा जहाँ पे आपको अपने आइटम की डिटेल को मेंशन करना है। जैसे कि अब हमारे आइटम का नाम जो भी है, मैंने मान लीजिए डाल दिया यहाँ पे कीबोर्ड प्लस माउस, कॉम्बो, ये मेरे आइटम का नाम है। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे एलियाज। अब इसके अंदर आप इसको जैसे भी यूज करना चाहिए यूज कर सकते हैं। सपोज एक आइटम कोड को लेकर यूज करना चाहते हैं या फिर एक बार कोड को लेकर यूज करना चाहते हैं, क्योंकि बार कोड का स्पेसिफिक इस free billing software में ऑप्शन नहीं मिलता, तो आप इसके थ्रू यूज कर सकते हैं। मान लीजिए अगर मुझे बार कोड यूज करना है तो इसका bar code double one double zero double two, ये इसका बार कोड है। तो ये जो आप डालेंगे बिलिंग के टाइम पे, आप उसको स्कैन करते हैं या टाइप भी करते हैं तो आपको ये आइटम मिल जाएगा अगर आपके पास आइटम ज़्यादा हो जाते हैं। और ये प्रिंट नेम है, मतलब कि जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये आपके प्रिंट में ऑप्शन आएगा। अगर आप चाहते हैं कि नहीं मेरे आइटम का नाम तो ये रहे, लेकिन प्रिंट में ये भी लिखा आना चाहिए ताकि हमारे कस्टमर को समझ में आए, तो यहाँ पे आप डाल सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे डाल दिया प्रिंट में फॉर पीसी, लेकिन मेरे को सिस्टम में जो आइटम नेम दिखेगा सिर्फ इतना दिखेगा कीबोर्ड प्लस माउस कॉम्बो, और जब मैं प्रिंट आउट निकालूंगा तो मुझे ये दिखेगा। उसके बाद दोस्तों एंटर करेंगे और यहाँ पे देखेंगे दोस्तों यहाँ पे है ग्रुप। ग्रुप का मतलब अब जैसे ही मैं इस पे एंटर करता हूँ तो देखिए यहाँ पे जनरल एक बना हुआ है पहले से ग्रुप। ग्रुप का मतलब यही दोस्तों, जैसे मैं जो आइटम बना रहा हूँ इसमें कंप्यूटर हार्डवेयर से रिलेटेड है ये आइटम, तो आप इसमें इस तरीके का ग्रुप बना सकते हैं। जैसे कीबोर्ड माउस का ग्रुप, और मान लो आपके डेस्कटॉप का ग्रुप बना दिया आपने, लैपटॉप का ग्रुप बना दिया और एसेसरीज का ग्रुप बना दिया, तो इस तरीके से ग्रुप बना सकते हैं। यानी कि जो भी आपके पास आइटम है उन आइटमों को एक ग्रुप वाइज भी आप रखना चाहें तो रख सकते हैं। जैसे आप अगर ग्रोसरी में है तो ग्रोसरी में स्नैक्स हो गए और भी जो इस तरह के फूड आइटम है, तो ऐसे अलग अलग ग्रुप होते हैं। तो आप इस, इस तरीके से जो है इसको यूज कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि बनाना कैसे है, तो आपको अपने कीबोर्ड से जो है एफ थ्री का बटन प्रेस करना है। अब मैंने यहाँ पे एफ थ्री का बटन प्रेस करा, ये ग्रुप का ऑप्शन आ गया। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज और भी है कि अगर आपके पास न्यू लैपटॉप है या नया जो अभी कीबोर्ड आ रहा है मार्केट में, अगर वो है, अगर एफ थ्री से आपका काम ना हो तो आप जरूर एफ एन के साथ में एफ थ्री बटन प्रेस करें, एफ एन के साथ में। तो जैसे ही आप एफ एन के साथ में एफ थ्री प्रेस करेंगे तो फिर क्या है आपको ये दिखाई देगा। तो हम यहाँ पे एफ थ्री करते हैं। अब यहाँ पे आपको ग्रुप बनाना है, जैसे मैंने यहाँ पे ग्रुप बना दिया, मान लो कॉम्बो, तो मैंने ग्रुप बना दिया कॉम्बो का। अब इसमें सभी तरह के कॉम्बो जो आइटम बनाऊंगा वो आ जाएंगे मेरे। और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एंटर करना है, अंडर ग्रुप इसका आप जनरल रखें। और यहाँ पे अगर कोई ऐसा केस है कि जो भी इस ग्रुप के अंदर आइटम होंगे उसका एच एस एन सेम है, तो आप यहाँ पे एच एस एन यहाँ पे डाल सकते हैं। और यदि ऐसा नहीं है तो आप इसको क्या है नो कर सकते हैं। अगर आपको बेसिक सा ही एक ग्रुप बनाना है, जैसे कि हमने कॉम्बो बना दिया, बस आपको ग्रुप के अंदर मेंशन करना, उसके बाद एंटर एंटर करके सेव कर देना है। अब आप यहाँ पे चेक करेंगे तो देखिए आपके सामने दो ग्रुप नजर आ रहे हैं, एक जनरल और एक कॉम्बो। तो हमने इसे कॉम्बो में डाल दिया। अब यूनिट में दोस्तों, जैसे यूनिट मान लीजिए मैं पीसेस में सेल करूंगा या मैं पैकेट में सेल करूंगा या डजन में सेल करूंगा या मीटर में सेल करूंगा, यूनिट में सेल करूंगा, तो यहाँ पे वो बाय डिफॉल्ट सारे के सारे यूनिट बने हुए हैं। अगर मान लो आपका कुछ बिजनेस ऐसा है कि वो यूनिट है ही नहीं यहाँ पे, तो इसके लिए भी आप यहाँ पे एफ थ्री प्रेस करेंगे और एफ थ्री प्रेस करने के बाद यहाँ पे इस तरीके से आप इस यूनिट को बना लेंगे।
जैसे कि मैंने यहाँ नंबर्स बना लिए और उसके बाद एलियाज, और यहाँ पे यूकेसी में आपको बताना होगा कि ये नंबर्स किस उसमें आते हैं, बॉक्स में या किस में। तो प्रॉपर नंबर्स में ही आते हैं। अगर हम करें तो नोज नंबर्स आ गए यहाँ पे और एंटर एंटर करके सेव कर देंगे। अब ये नंबर्स हमारे बन गए। अब दोस्तों यहाँ पे जो आप देख पा रहे हैं ओपनिंग स्टॉक, ये ओपनिंग स्टॉक है। मान लीजिए आज आप सॉफ्टवेयर स्टार्ट कर रहे हैं पर काम तो पहले से ही कर रहे होंगे। अब इस कीबोर्ड प्लस माउस का कॉम्बो मेरे पास कितना है, मान लीजिए मेरे पे तीन पीस है तो मैंने यहाँ पे तीन डाल दिया। अब उस एक की क्या कॉस्टिंग है, एक की क्या कॉस्टिंग आती है, मान लीजिए मेरी एक की कॉस्टिंग है चौदह सौ रुपये की। और उसके बाद दोस्तों इसमें एच एस जो जीएसटी है, यहाँ पे स्पेस के बटन से इसके मेनू को खोल सकते हैं या फिर टाइप भी कर सकते हैं ऐसे। तो ये जो जीएसटी, इस पे कितनी जीएसटी है, मान लीजिए इस पे बारह नहीं, मेरा अठारह परसेंट जीएसटी है और जीएसटी पे आपको एंटर करना है। और जो भी इसका एचएसएन कोड है, जैसे मैंने डाल दिया तिरासी नब्बे इसका एचएसएन कोड है। उसके बाद जब आप एंटर करेंगे दोस्तों, अब यहाँ पे आपको बताना है, अगर आप देखिए ये फिक्स करना चाहते हैं तो है, बाकी अगर जो भी आप इस पे डालेंगे और जब आप सेल करेंगे तो यही प्राइस ऑटोमेटिक आएगा। तो सेल के टाइम पे भी ऑन the spot आप चेंज कर सकते हैं, और अगर आप खाली छोड़ते हैं तो सेल के टाइम पे वो खाली आएगा, तो खाली उस टाइम पे आप प्राइस को पुटअप कर सकते हैं जब वो खाली ऑप्शन आए। तो मैं एक बेसिक प्राइस इसका यहाँ पे रख देता हूँ कि मुझे ये इक्कीस सौ रुपये में सेल करना है और उसके बाद एंटर करना है परचेज प्राइस। मेरा ये जो परचेज आता है कितने में, जैसे मुझे चौदह सौ रुपये में आता है और इसकी एमआरपी जो दी गई है इकतीस सौ रुपये की एमआरपी है। और मिनिमम सेल प्राइस मतलब कि कम से कम कितने में सेल करना है आपको इसे, तो मैंने अपनी एक बाउंड्री डिसाइड कर दी कि मुझे कम से कम तो सोलह सौ रुपये में से सेल करना ही करना है। मतलब जैसे ही सोलह सौ से नीचे सेल करेंगे तो सॉफ्टवेयर आपको बता देगा। अब उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, बट आपको इतनी ही डिटेल मेंशन करनी है। उसके बाद आपको एंटर एंटर करना है और उसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, अगर आपको डिफॉल्ट कोई डिस्काउंट रखना है बाय डिफॉल्ट तो यहाँ पे आप डाल सकते हैं, या फिर परचेज में आपको कोई डिस्काउंट आता है बाय डिफॉल्ट तो वो भी डाल सकते हैं। और उसके बाद आप एंटर एंटर करेंगे और यहाँ आइटम का डिस्क्रिप्शन है। डिस्क्रिप्शन आप यहाँ पे बता सकते हैं कि जैसे विंडोज़ टेन में यूज़ होगा, सेवन में यूज़ होगा, तो ये तो मैं इस आइटम के डिस्क्रिप्शन बता रहा हूँ। बाकी आपका जो भी प्रोडक्ट है उसके हिसाब से आप डिसाइड करेंगे कि क्या डिस्क्रिप्शन है। मैंडेटरी नहीं है, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो खाली भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आ, करना है सेव। अगर आप चाहते हैं कि मुझे ये जो आइटम है मुझे इसका स्टॉक बैलेंस मेंटेन ही नहीं करना। स्टॉक बैलेंस मेंटेन कैसे होता है, जैसे कि मेरे पास अभी तीस पीस है, मैंने दस पीस सेल कर दिए, अब मेरे पास बीस पीस बचे। तो अगर इस तरीके की चीज़ें आप चाहते हैं कि मैं इसका कोई भी स्टॉक बैलेंस मेंटेन नहीं करना चाहता तो आप इसे यहाँ पे नो यस कर देंगे। जैसे आप अगर किसी चीज़ की सर्विस प्रोवाइड करते हैं तो वो सर्विस का आइटम है, फिर आप उसकी जो भी स्टॉक अगर सेल करें, परचेज तो होती नहीं उसकी कुछ, अगर आप सेल करेंगे तो वो माइनस में जाता रहेगा, तो आप उस कंडीशन में क्या है इसको यस कर देंगे ताकि वो माइनस में न जाए।
अगर आप चाहते हैं कि जीएसटी की रिपोर्ट में ये आइटम मुझे नहीं चाहिए तो यहाँ पे आप यस कर सकते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे ऑप्शन है, अगर है तो कर सकते हैं, अदरवाइज इसको नो रखें। और उसके बाद आप इसको सेव पे क्लिक कर दें। अब जैसे ही मैंने सेव पे क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे आइटम की सारी डिटेल जो है खाली हो चुकी है। आइटम का नाम, प्रिंट नेम, प्राइस सब खाली हो चुका है, मतलब कि वो आइटम मेरा सेव हो चुका है। तो अब मैं जैसे ही एक बार स्केप करूंगा और इसे यस, अब देखिए मैं मॉडिफाई में गया। अब यहाँ पे देखिए आपको दिखाई दे रहे हैं आइटम का नाम मेरा, जो भी मेरे आइटम का नाम है, एक डेमो आइटम के नाम से आइटम बना हुआ है। और ये double one double zero double two क्या है, ये हमने एलियास नंबर डाला था जिसको हम एज ए बारकोड भी यूज कर सकते हैं। तो ये हमारा आइटम है, तो आइटम हमारा बन चुका है। अब अगर कंडीशन यही आती है कि जो मैंने अभी आइटम बनाया है उसमें जो मेरा सेल प्राइस है वो गलत हो गया है, मान लीजिए आइटम का नाम गलत हो गया, कुछ भी गलत हो गया, और अगर आप उसको एडिट करना चाहते हैं तो मॉडिफाई पे आप एंटर करेंगे। और मॉडिफाई पे एंटर करने के बाद कौन सा वो आइटम था, जैसे अभी तो हम यहाँ देख सकते हैं, लेकिन आप चाहो तो इसे सर्च भी कर सकते हो। ऊपर मैंने सर्च कर लिया कि ये आइटम है मेरा, और फिर आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद अब सपोज करिए कि इसमें जो मैंने सेल प्राइस डाला वो गलत हो गया, तो मैंने इसको सेल प्राइस को सही कर दिया, यहाँ पे आके उन्नीस सौ कर दिया, पहले इक्कीस सौ डाला था, अब उन्नीस सौ कर दिया। और दूसरा मैंने यहाँ पे कॉम्बो डाला लेकिन ब्रांड का नेम नहीं डाला कि किसका है ये, तो मैंने यहाँ पे डाल दिया मान लीजिए लॉजिटेक, तो लॉजिटेक कंपनी का, और इसको भी जो है मैंने हटा दिया, जो प्रिंट नेम है जो है वैसे का वैसे रखा, और उसके बाद मैंने इसे सेव कर दिया। आप चाहें तो माउस से सेव पे क्लिक कर सकते हैं या चाहें तो आप एफ टू के बटन से इसको सेव कर सकते हैं। एफ थ्री से क्रिएट होता है और एफ टू से सेव होता है, तो मैंने एफ टू करके इसको सेव कर दिया। अब आप देखें यहाँ पे क्या है, ये एडिट हो चुका है, पहले इसमें नाम कुछ भी नहीं था, अब देखिए यहाँ पे लॉजिटेक आ रहा है जो अभी हमने अपडेट किया है। उसके बाद जैसे ही मैं स्केप करूंगा, अब मैं ये देखना चाहता हूँ कि मैंने जितने भी आइटम बनाए मैं सबकी लिस्ट देखना चाहता हूँ, तो लिस्ट पे गया, एंटर किया और स्क्रीन पे आप एंटर करेंगे और स्टैंडर्ड फॉर्मेट पे ही आपको एंटर करना है। देखिए यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे आपको ऐसे ऐसे, तो आपको स्टैंडर्ड वाला ही चूज करना है, इसको आप चूज नहीं करेंगे। तो अब मैंने स्टैंडर्ड पे ही क्लिक किया, एंटर किया यानी कि, और ऑल आइटम पे एंटर करके, और अब आप कैटेगरी वाइज देखना चाहते हैं, टैक्स वाइज देखना चाहते हैं, आप चाहें तो उसे यस कर सकते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आपको डेटा दिखेगा। अब देखिए यहाँ पे डेमो, मेरे पे दो आइटम ही बने हुए हैं, तो एक डेमो आइटम के नाम से जिसका स्टॉक जीरो है, और एक आइटम मेरा जो बना हुआ है उसमें स्टॉक मेरे पास तीन है, ओपनिंग, क्लोजिंग नहीं है, ये ओपनिंग है। ये दो आइटम है। अगर मैं यहाँ पे भी एंटर करता हूँ तो यहाँ से भी मैं जो है मॉडिफाई का ऑप्शन ओपन कर सकता हूँ। I hope कि आपको आइटम तो समझ में आ गया होगा कि कैसे हमें आइटम को क्रिएट करना है, कैसे हमें उसे एडिट करना है यानी कि मॉडिफाई, और कैसे हम उसकी लिस्ट को देख सकते हैं। तो ये तो क्लियर हो गया होगा आपको। अब अगर आपको अपनी सेल्स की पार्टी बनानी है, परचेज की पार्टी बनानी है, ठीक है, तो इसके लिए फिर आपको सेम यही एडमिनिस्ट्रेटर और मास्टर, मास्टर में सबसे पहला ही ऑप्शन आपको मिल जाता है अकाउंट्स।
अब जैसे ही अकाउंट्स पे आप एंटर करेंगे और यहाँ पे सबसे पहले ऑप्शन पे ही आपको ऐड करना है, अगर नया ऐड करना है। मैंने बताया कि आपको हर ऑप्शन पे तीन ऑप्शन नजर आएंगे, ऐड, मॉडिफाई और लिस्ट। ऐड मतलब कि हमें नया ऐड करना हो, मॉडिफाई मतलब कि कोई पहले से ऐड हो रखा है हमें उसको एडिट करना है, तो उसके लिए। तो अभी मैंने यहाँ पे ऐड करा और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ, मान लीजिए कि राम वर्मा एंटरप्राइजेस और एंटर किया। एलियाज आप यहाँ पे भी डाल सकते हैं, मान लो हर पार्टी को एक कोड देना चाहते हो या कुछ और भी, ये आपके अकॉर्डिंग आप अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। उसके बाद आपको एंटर करना है प्रिंट नेम पे, फिर एंटर करना है। अब दोस्तों यहाँ पे जो ग्रुप है, इसके ग्रुप का मतलब बिल्कुल अलग है आइटम के ग्रुप के मतलब से। आइटम का ग्रुप तो ये है कि आपने ग्रुप बना दिए और वो आइटम के बिहाफ पे काम करता है। अब यहाँ पे जो ग्रुप है दोस्तों, ये अकाउंट ग्रुप के ऊपर काम करता है। अब ये जो राम वर्मा एंटरप्राइजेस है, अगर ये मेरी सेल्स की पार्टी है, ये सेल्स की पार्टी का मतलब ये है कि मैं इनको सामान बेचता हूँ, चाहे जो भी मेरे पास सामान है मैं इनको सेल करता हूँ। तो यहाँ पे मुझे ग्रुप लेना होगा sundry debtor, second number sundry debtor. और अगर केस ये है कि जो राम वर्मा एंटरप्राइजेस है, मैं इनसे माल खरीदता हूँ, यानी कि परचेज करता हूँ, कुछ भी सामान आता है तो मैं इससे खरीदता हूँ, तो यहाँ पे फिर आपको क्या लेना है, सन्ड्री क्रेडिटर। अगर परचेज की पार्टी है आपकी तो सन्ड्री क्रेडिटर, और अगर सेल्स की पार्टी है जिनको सामान आप सेल करते हैं, बेचते हैं, तो सन्ड्री डेटर। अब दोस्तों ये अगर आप गलती करते हैं तो इससे क्या इफेक्ट होगा। अगर मैंने मान लीजिए ये मेरी सेल्स की पार्टी थी और मैं परचेज में डाल रहा था, तो इससे क्या गलती होती कि जिससे मुझे पैसे लेने हैं ये सॉफ्टवेयर मुझे दिखाएगा कि उतने पैसे मुझे देने हैं। अगर मैं गलती करता हूँ इसमें, मान लीजिए मेरी परचेज की पार्टी है और मैं उसे सेल करते हुए जा रहा हूँ, गलती से मैंने उसका जो है ग्रुप यहाँ पे सही से समझा नहीं और मैंने डाल दिया क्रेडिटर डाल दिया, तो अब सॉफ्टवेयर मुझे दिखाएगा कि इतने पैसे मुझे इनसे लेने नहीं है, मुझे इनको देने हैं। तो अगर आप यहाँ पे गलती करते हैं अकाउंट ग्रुप डालने की गलत, तो फिर वहां पे आपका बैलेंस जो है बेकार हो जाएगा, स्टेटमेंट जो है बेकार हो जाएगा, जो आगे आप सीखने वाले हैं। तो यहाँ पे हमें इसी चीज का ध्यान रखना है। अगर हमारी सेल्स की पार्टी है तो सन्ड्री डेटर्स, अगर परचेज की पार्टी है तो सन्ड्री क्रेडिटर। अब दोस्तों उसके बाद यहाँ पे देखिए क्या है, ओपनिंग बैलेंस। मान लीजिए सॉफ्टवेयर तो आपने कल इंस्टॉल किया है और आज से आप काम स्टार्ट कर रहे हैं, तो अब इस पार्टी का कल तक का जो भी लेना देना है, अब देखो बिल अगर उठाओगे कि इनके जितने बिल आए मैं सारे बिल चढ़ा दूं, सारे सेल चढ़ा दूं, सारी चीज कर दूं, तो बहुत समय लग जाएगा। हो सकता है कि मैच भी ना करे, क्योंकि हो सकता है कि अप्रैल का ओपनिंग भी आपको पहले डालना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि कल तक का मैं इसमें हिसाब डाल दूं सारा का सारा, और उसके बाद फिर जो है मैं आगे जितनी भी बिलिंग करूंगा उसकी स्टेटमेंट तो ऑटोमेटिक बनी जाएगी, तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। अब जैसे मान लीजिए मैंने डाल दिया कि पंद्रह, यहाँ पे पंद्रह हजार रुपये डाल दिया। अब पंद्रह हजार रुपये डालने का तो आप एंटर करेंगे। अब एंटर करने के बाद दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप इस चीज़ पे जरूर ध्यान दें। जैसे आपने अभी इस पे ध्यान दिया, मैंने आपको गौर से बताया कि अगर इसमें गलती करते हैं तो आपको बैलेंस बेकार दिखेगा। तो यहाँ पे भी आप बिल्कुल ध्यान रखें। अब इसका मतलब क्या है, अब हमने सेल्स की पार्टी तो ले ली, अब सेल्स की पार्टी हो चाहे परचेज की पार्टी हो, ज़्यादातर तो केस ये होता है कि अगर हमारी कोई सेल्स की पार्टी है, अगर कोई भी बैलेंस हम डाल रहे हैं तो हम उसका मतलब ये होता है कि ये पैसा हम, हमें इनसे लेना है। पर कभी कभी केस ऐसा भी होता है कि सेल्स की पार्टी जो होती है उनको उनका पैसा हमारे पे एडवांस आ जाता है, तो हमें उसको देनदार में दिखाना होता है। तो आपके जो भी आप यहाँ बैलेंस डाल रहे हैं वो बैलेंस आपको लेना है या वो बैलेंस आपको देना है, ये दोनों कंडीशन में हो सकता है, चाहे सेल्स की पार्टी हो चाहे परचेज की पार्टी हो। तो आपको यहाँ पे ध्यान क्या रखना है, अगर यहाँ पे डी है तो डी का मतलब ये होता है कि हमें ये पंद्रह हजार जो मैंने अभी यहाँ पे अमाउंट मेंशन किया पंद्रह हजार और यहाँ पे डी हो रखा है, तो डी का मतलब ये है कि ये पंद्रह हजार रुपये राम वर्मा से मुझको लेने हैं। और अगर मैंने यहाँ पे सी कर दिया तो सी का मतलब है कि ये पंद्रह हजार रुपये राम वर्मा को मुझे देने हैं, मैं इनको पैसा पे करूंगा। और अगर मैंने डी किया है तो इसका मतलब ये है कि राम वर्मा से ये पंद्रह हजार रुपये लेना है मेरे को, जो पिछला हिसाब है। तो इस तरीके से जो है आप कर सकते हैं समझ कर। और फिर उसके बाद जो भी इनका एड्रेस है एड्रेस डाल देंगे। अब एड्रेस डालने के लिए दोस्तों यहाँ पे चार लाइन है, जैसे एड्रेस डालने के लिए एक दो तीन चार, वो पहले में आए, दूसरे दूसरे में आए, तीसरे, तो इस तरीके से डाल सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों ये पार्टी आपकी रजिस्टर्ड है, अनरजिस्टर्ड है या कॉम्पोजिशन है, तो यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं। सिंपल सा इसका लॉजिक है, अगर पार्टी के बाद जीएसटी नंबर है तो वो रजिस्टर्ड पार्टी है आपकी, और अगर पार्टी के बाद जीएसटी नंबर नहीं है तो वो अनरजिस्टर्ड है। और अगर पार्टी के पास जीएसटी नंबर है तो पर वो कॉम्पोजिशन में है, वो जो है जीएसटी नंबर जब लेते हैं जब भी पता लग जाता है। तो यहाँ पे आप जो है डिसाइड कर सकते हैं। तो आप रजिस्टर्ड है तो रजिस्टर्ड, और यहाँ पे जो पार्टी की रिटर्न है मंथली जाती है, क्वार्टरली जाती है, तो यहाँ पे कोई खास बताने की जरूरत नहीं है, आप चाहें तो डाल सकते हैं या तो नोट नो कर दीजिए। अब यहाँ पे आप यहाँ पे उनका जीएसटी नंबर डाल दें अगर है तो। अब जैसे कि मैं मान लेता हूँ मेरे केस में पार्टी के बाद जीएसटी नंबर नहीं है तो मैंने अनरजिस्टर्ड कर दिया। अब उसके बाद Aadhaar number, TIN number, PAN number, ward number, email I D, mobile number, WhatsApp mobile number, ठीक है, कंपनी का mobile number, contact person, transport, transport station, pin code, distance, ये सारी एडिशनल डिटेल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं। जैसे आधार नंबर है, PAN number, email I D, additional detail है, चाहे डाल सकते हैं, नहीं तो खाली भी छोड़ सकते हैं। अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप चाहते हैं कि जो भी सेल की पार्टी है, अगर कुछ ऐसा टाई अप हो रखा है कि आपकी तरह आपको हम कोई भी बिल देंगे उसका पेमेंट करने का टाइम जो रहेगा वो पंद्रह दिन का रहेगा, तो ये आप कर सकते हैं। और ये जो सामने आप देख पा रहे हैं ये परचेज के केस में, ये तो सेल की पार्टी तो सेल में डाल दिया, अगर आपकी परचेज की पार्टी होगी तो ऐसी परचेज में डाल सकते हैं कि जो भी हम परचेज करेंगे इनसे माल तो हमें उसका चौदह दिन का टाइम मिलेगा। तो ऐसे आप कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों बाकी डिटेल्स आप क्या है नॉर्मल छोड़ देंगे, और यहाँ पे बैंक डिटेल डालना चाहें डाल सकते हैं सामने वाली पार्टी की। ये खासतौर पे यूज होगा आपकी परचेज की पार्टी के लिए अच्छे से, क्योंकि परचेज की पार्टी को हमें पे करना होता है, तो हम उनकी बैंक डिटेल पहले से डाल के रख देंगे, तो उसके लिए यूज कर सकते हैं। नहीं तो आप इसे खाली भी छोड़ सकते हैं, कंपलसरी नहीं है। और उसके बाद सेव के बटन से सेव कर लेंगे। अब देखिए जैसे हम सेव करने जा रहे हैं तो अब ये पूछ रहा है ये पंद्रह हजार का जो हिसाब किताब है वो कहाँ से कहाँ तक का है। तो मैंने यहाँ पे एंटर किया और टाइप किया लास्ट बैलेंस, और उसके बाद एंटर किया। यहाँ पे डेट आ रही है अप्रैल की, पर ये अप्रैल का तो केस हो नहीं सकता क्योंकि हम ये तो हमने कल तक का हिसाब डाला है। तो कल पंद्रह तारीख थी तो मैंने डाल दिया पंद्रह जीरो सात दो हजार तेईस कि ये जो हिसाब है पंद्रह हजार का, ये पंद्रह तारीख तक का है हमारा, पंद्रह जुलाई तक का। उसके बाद एंटर एंटर करके मैंने सेव कर दिया। अब जो पंद्रह हजार का बैलेंस है वो इस केस में शो करता रहेगा। अब देखिए अब हमने ऐड तो कर लिया। अब इन फ्यूचर कभी ऐसा होता है कि जैसे हमने राम वर्मा एंटरप्राइजेस बनाया, मान लीजिए उसका मोबाइल नंबर गलत है, उसकी फर्म नेम गलत है, या अमाउंट गलत डल गया हमसे, या कुछ भी एक्सवाइजेड गलत है, तो आप मॉडिफाई में आएंगे, आप यहाँ पे टाइप करेंगे कि राम वर्मा एंटरप्राइजेस एंटर, और एंटर करने के बाद सपोज कि यहाँ पे राम वर्मा डाल दिया हमने, और वर्मा नहीं था वो, वो डायरेक्टली राम एंटरप्राइजेस था, तो हमने वर्मा को हटा दिया, एंटर एंटर करके इसको ठीक कर दिया। और उसके बाद कीबोर्ड से एफ टू करेंगे और इसको एंटर एंटर करके ये सब कुछ ओके है और इसे सेव कर देंगे। अब देखिए अब मैं यहाँ टाइप करता हूँ राम, तो अब आ रहा है राम एंटरप्राइजेस, यानी वर्मा जो हमने लगाया था वो हटा दिया एडिट करके। तो इस तरीके से मॉडिफाई कर सकते हैं। अब तक दोस्तों आप ये भी समझ रहे होंगे कि हम तो मॉडिफाई कर रहे हैं, हमें डिलीट कैसे करना है, क्योंकि मैंने आइटम में भी आपको डिलीट नहीं बताया कि डिलीट कैसे करना है। डिलीट करने के लिए आइटम को मॉडिफाई पे आना है हमें, और मॉडिफाई पे आने के बाद किस आइटम को हम डिलीट करना चाहते हैं उस पर एंटर करना है। और एंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ पे ऊपर की साइड में आप देखेंगे तो एफ एट से करना है आपको। अब जैसे हम यहाँ पे एफ एट करते हैं तो देखिए सॉफ्टवेयर हमें मना कर रहा है, सॉफ्टवेयर हमें बोल रहा है कि इस आइटम की आपने जो है एक सेल एंट्री करी हुई है, पहले उस सेल एंट्री को डिलीट करिए जब जाके डिलीट होगा। तो देखिए दोस्तों अब हम चलते हैं अपनी सेल एंट्री डिलीट करते हैं पहले इस आइटम की। सेल एंट्री में गए, मॉडिफाई, एंटर एंटर एंटर, और इसको भी डिलीट करने के लिए हम एफ एट करेंगे। तो हमने एफ एट पे क्लिक कर दिया डायरेक्टली और ये हो गया। अब हम जाते हैं अपने आइटम में और मॉडिफाई पे एंटर करके अपने डेमो आइटम को डिलीट कर देते हैं। तो यहाँ पे आप एफ एट करेंगे या डायरेक्टली क्लिक करके भी कर सकते हैं। अब देखिए अब ये आइटम डिलीट हो चुका है। तो इस तरीके से डिलीट करना है। अब जैसे आइटम डिलीट करना है ऐसे ही आपको अकाउंट्स में जाके मॉडिफाई और जो भी आपने अकाउंट बनाया है एंटर करेंगे और यहाँ पे एफ एट करके इसको आप चाहे तो डिलीट कर सकते हैं। अब जैसे मैं इसे येस करूंगा तो ये भी मेरा डिलीट हो जाएगा। तो एफ एट से आप डिलीट कर सकते हैं मॉडिफाई के सेक्शन में जाके।
तो I hope दोस्तों कि आपको समझ में आया होगा कि कैसे हमें आइटम को बनाना है, कैसे मॉडिफाई करना है, कैसे डिलीट करना है, कैसे हम उसकी लिस्ट को देख सकते हैं, और ऐसे ही कैसे हमें अपनी सेल्स की पार्टी को बनाना है, कैसे हमें परचेज की पार्टी को बनाना है। ये सारी चीजें जो है आपने इस वीडियो में देखी है। तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि आगे आने वाली जितनी भी जो वीडियो है इससे रिलेटेड, जैसे अभी आगे आपको परचेज, सेल, इन्वेंट्री कैसे मैनेज करनी है, कैसे अकाउंटिंग मैनेज करनी है, तो स्टेप बाय स्टेप ये वीडियोस आपको मिलने वाली है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें ताकि आपके पास सबसे पहले जो है नोटिफिकेशन पहुंचे और उसको आप अच्छे से देखें, समझें और सीखें। अगर दोस्तों कोई क्वेश्चन आपका रह गया हो तो आप मुझे कमेंट के थ्रू बता सकते हैं ताकि मैं उसके ऊपर वर्कआउट करके आपको सोल्यूशन दे सकूं। और वीडियो अच्छी लगी दोस्तों तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको और भी आगे मिल सके। हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में आज हम जानेंगे कि कैसे आपको अपनी बिजी एक्सप्रेस वर्जन में परचेज एंट्री करनी है और कैसे सेल एंट्री करनी है। तो ये दोनों ही चीज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। अगर दोस्तों आपने हमारा वो वीडियो नहीं देखा कि busy express hundred percent free है, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। पहले आप उसको डाउनलोड करके एक्टिवेट करें। billing software है जिसमें आप अपनी इन्वेंट्री, अकाउंटिंग दोनों कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जाके उस वीडियो को देखें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा और आई बटन में लिंक मिल जाएगा। और अगर आप नए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसके आगे की और भी वीडियोस और इससे रिलेटेड और भी वीडियोस आपको मिलती रहे। तो दोस्तों सबसे पहले हम समझते हैं कि हमें परचेज एंट्री करना कैसे, क्योंकि पिछली वीडियो में हमने समझा था कि हमें आइटम बनाने कैसे हैं। तो हमारे आइटम्स यहाँ पे बन चुके हैं, जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं। ये कीबोर्ड प्लस कॉम्बो हमारे पास एक आइटम है। अभी इसका कोई भी स्टॉक नहीं है हमारे पास, सिर्फ और सिर्फ एक आइटम बनकर रेडी हुआ है। तो स्टॉक जो आता है वो परचेज एंट्री से आता है और ओपनिंग से आता है। तो अगर हमें इसकी ओपनिंग डालनी है, मान लीजिए मेरे को परचेज नहीं डालनी, सिर्फ ओपनिंग डालनी है, तो ओपनिंग देखिए मैंने यहाँ पे डाली हुई है तीन, मान लीजिए मेरे पे पांच है और मैंने इसको सेव कर दिया। तो अभी अगर मैं इसका स्टॉक स्टेटस चेक करूं कि मेरे पास कितने पीस रखे हुए हैं, तो मुझे जाना होगा यहाँ पे डिस्प्ले में, और डिस्प्ले में जाने के बाद स्टॉक स्टेटस, क्लोजिंग स्टॉक और ये बैलेंस ओनली, ऑल आइटम, और इसको एंटर एंटर करके ओके कर देंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि अभी करंटली मेरे पास जो है वो पांच पीस है, जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। और ये पांच पीस कैसे आया, क्योंकि हमने इसको ओपनिंग में डाला हुआ है, और ओपनिंग जो है हम वन टाइम डालते हैं। जैसे आज से हम काम स्टार्ट कर रहे हैं तो आज की ओपनिंग हमने डाल दी। अब दोस्तों आगे मेरे पास कोई भी स्टॉक आता है तो वो मैं परचेज के थ्रू जो है आगे लेके जाऊंगा। तो परचेज के लिए कैसे लेके जाना है, तो ट्रांजेक्शन में आपको आना है। ट्रांजेक्शन में आने के बाद परचेज, और परचेज में वही तीन ऑप्शन आपको मिलेंगे, ऐड, मॉडिफाई और लिस्ट। ऐड का मतलब नई परचेज चढ़ाने के लिए, मॉडिफाई मतलब कि अगर परचेज कोई चढ़ा रखी है आपने पहले से उसको मॉडिफाई करने के लिए, और लिस्ट जितनी भी आपने परचेज अब तक करी है उसकी लिस्ट के लिए। तो हम ऐड करते हैं। ऐड करने के बाद मेन पे एंटर करना है आपको, और यहाँ डेट मेंशन करनी है कि जो आप परचेज चढ़ाना चाहते हैं वो परचेज कौन सी डेट की है। अब जैसे कि सपोज अभी उन्नीस जुलाई है, तो जो मैं परचेज एंटर कर रहा हूँ वो सत्रह जुलाई की है, तो मैंने सत्रह जुलाई सॉरी सत्रह जुलाई दो हजार तेईस, एंटर किया। अब यहाँ पे दोस्तों वाउचर नंबर हमें डालना होता है जो सामने वाली पार्टी हमें देती है, यानी कि जो सामने वाले पर्सन ने हमें बिल दिया है तो उस पर एक इनवॉइस नंबर लिखा होगा, तो सामने वाले का जो इनवॉइस नंबर है जो हमें मिला है वो हम यहाँ पे मेंशन करेंगे। जैसे कि मैंने मेंशन कर दिया कि उन्होंने हमें ये इनवॉइस दिया है, उसके बाद आप एंटर करेंगे। अब दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे सबसे बढ़िया रहेगा अगर आप यूज करते हैं आइटम वाइज। अब देखिए जैसे ही मैंने यहाँ पे आइटम टाइप किया, आप यहाँ पे देखेंगे आपको यहाँ पे टाइप करना है आइटम, जैसे मैंने यहाँ पे टाइप किया। अब आइटम में दो ऑप्शन आपके पास आ रहे हैं, एक आई और एक एल। अब इसका मतलब ये है कि जिसकी आप परचेज एंट्री करने वाले हैं वो पार्टी आपके लोकल स्टेट की है या आउट ऑफ स्टेट की है। लोकल लोकल और आउट ऑफ क्या है, जैसे कि मान लीजिए आप उत्तर प्रदेश में हैं तो उत्तर प्रदेश से ही आप कुछ भी सामान खरीदते हैं, वो पार्टी भी आपकी उत्तर प्रदेश की है, तो ये लोकल में काउंट किया जाएगा। अगर आप उत्तर प्रदेश में रहते हैं और दिल्ली से आपने कोई सामान परचेज किया है या किसी भी स्टेट से परचेज किया है उत्तर प्रदेश को छोड़कर, तो वो आपके आई में आएगा। आई का मतलब होता है इंटर स्टेट और एल का मतलब होता है लोकल। तो अब ये डिसाइड करना है कि जिसकी परचेज एंट्री आप चढ़ाने जा रहे हो वो लोकल पार्टी है आपकी या फिर इंटर स्टेट पार्टी है। तो इंटर स्टेट आपको पता लग गया कि आपके स्टेट से जितने भी जो बाहर के स्टेट आते हैं वो सारे इंटर स्टेट होते हैं। तो अब मैं जो इसमें परचेज डालने वाला हूँ, सपोज वो लोकल पार्टी है मेरी, तो मैंने आइटम वाइज एल चूज कर लिया, उसके बाद एंटर। अब यहाँ पे दोस्तों आपको क्या डिसाइड करना है कि जिनसे आपने परचेज लिए क्या उनका लेजर यहाँ पे बना हुआ है। अगर बना हुआ है तो सिंपल आप उसको सेलेक्ट कर लेंगे, यदि नहीं बना हुआ तो यहाँ पे उसका लेजर बनाने के लिए आपको एफ थ्री बटन प्रेस करना है। अब देखिए जैसे ही मैंने एफ थ्री बटन प्रेस किया तो यहाँ पे अकाउंट इंफॉर्मेशन ओपन हो गई। अब मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, मान लो डी एफ एस एंटरप्राइजेस, ये मेरी परचेज की पार्टी है। उसके बाद आप एंटर एंटर करेंगे, प्रिंट में, में बाय डिफॉल्ट आ जाएगा। ग्रुप में दोस्तों आपको डालनी है, जैसे अभी हम परचेज चढ़ा रहे हैं तो अकाउंट ग्रुप जो परचेज का होता है वो सन्ड्री क्रेडिटर होता है। बाकी इसके बारे में और डिटेल में जानकारी अगर आपको चाहिए तो हमारा जो दूसरा वीडियो है कि कैसे आपको आइटम और कैसे अकाउंट्स क्रिएट करना है, तो वो वीडियो भी जाके देख सकते हैं। मैं दोनों वीडियो आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। उसके बाद दोस्तों जो भी इसका एड्रेस है, एड्रेस आप यहाँ पे डाल देंगे। सपोज मैंने एड्रेस डाल दिया, और एड्रेस डालने के लिए दोस्तों आपके पास चार लाइनें होती है, पहले में ना आए, दूसरे में, दूसरे में ना आए, तीसरे में, तीसरे में ना आए तो चौथे में। उसके बाद दोस्तों ये बाय डिफॉल्ट अगर रजिस्टर्ड पार्टी है, अनरजिस्टर्ड पार्टी है तो वो कर देंगे। रजिस्टर्ड पार्टी वो जिनका जीएसटी है और अनरजिस्टर्ड वो जिन पे नहीं है। बाकी नीचे जो डिटेल्स है, कॉमन डिटेल है, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, ये सारी चीजों को डालने का। उसके बाद आप इसको सेव पे क्लिक कर दें। तो ये देखिए दोस्तों यहीं पे जो है ऑन the spot हमारा लेजर क्रिएट हो गया।
उसके बाद आप इसको एंटर करें और इस पर मेन स्टोर पे ही एंटर करें और यहाँ पे आपको इनपुट गुड्स एंड सर्विसेज पे ही एंटर करना है। और नरेशन में दोस्तों कुछ नरेशन लिखना चाहते हैं जैसे रिमार्क, तो आप यहाँ डाल सकते हैं, अदरवाइज खाली भी छोड़ सकते हैं। अब देखिए जैसे ही मैंने नरेशन के बाद एंटर किया तो कर्सर मेरा आइटम पे आ गया। अब आइटम पे मुझे एंटर करना है और आइटम पे एंटर करने के बाद देखिए मेरे पास कीबोर्ड प्लस माउस का कॉम्बो है, तो मैंने इस पे एंटर किया और मैंने बताया कि मैंने सत्तर पीस और परचेज किए हैं चौदह सौ रुपए के हिसाब से, ठीक है। अंठानवे हजार रुपए का बिल बना, जीएसटी लगने के बाद एक लाख पांच हजार छह सौ चालीस रुपए का, एक लाख पंद्रह हजार छह सौ चालीस रुपए का बिल बन गया टोटल। और आप अपने परचेज बिल से भी मैच कर लो कि अमाउंट पूरा मैचेबल है। और उसके बाद दोस्तों अगर और भी आइटम है तो आप यहाँ पे एंटर करेंगे और इस तरीके से उस पर फिर क्वांटिटी वगैरह डाल के आप आगे बढ़ सकते हैं। अब मान लीजिए कि जैसे मैंने यहाँ पे एंटर किया और ये जो है लाइन एक्स्ट्रा आ गई, अब ये हट ही नहीं रही, मैं कैसे भी हटा रहा हूँ इसको, हट नहीं रही है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको एफ नाइन करना है। मैंने अभी कीबोर्ड से एफ नाइन प्रेस किया है, तो एफ नाइन प्रेस करते ही जो एक्स्ट्रा लाइन है, बेकार लाइन है, वो आप हटा सकते हैं। तो इस तरीके से कर सकते हैं आप दोस्तों। यहाँ पे एंटर करने के बाद अगर कोई दूसरा आइटम आप चढ़ा रहे हैं और वो आइटम यहाँ पे नहीं है तो यहाँ पे भी आप ये प्रोसीजर फॉलो कर सकते हैं कि एफ थ्री बटन प्रेस करके अपना एक नया आइटम बना सकते हैं। अब जैसे मैंने यहाँ पे एक आइटम बना दिया, मान लो एसर फिफ्टीन इंच मॉनिटर, तो मैंने ये आइटम बना दिया यहीं पे ऑन the spot, और ये मैंने डाल दिया जनरल। उसके बाद यूनिट ये मैंने रख दी पीसेस, और ओपनिंग कुछ नहीं मेरे पास, ऑन the spot मेरे को भी परचेज करना है, जीएसटी अठारह है, एचएसएन कोड मैंने यहाँ मेंशन कर दिया। और सेलिंग प्राइस मान लीजिए सेलिंग प्राइस इसका पांच हजार रुपए का है, परचेजिंग प्राइस इसका तीन हजार रुपए का है और एमआरपी इसकी छह हजार रुपए की है। और उसके बाद दोस्तों आप इसको सेव कर दें, जैसे मैंने इसको सेव कर दिया तो देखिए ऑन the spot यहाँ पे आइटम हमारा आ गया। और ये आइटम मान लीजिए हमने पचास पीस परचेज कर लिया और जीएसटी वगैरह लग के हमारा दो लाख बानवे हजार छह सौ चालीस रुपए का बिल बन गया। अब इसके बाद दोस्तों अगर और भी आपको बनाना है तो ऐसे कंटिन्यूअसली कर सकते हैं। अब अगर बिल को सेव करना है तो उसके लिए आप अपने कीबोर्ड से एफ टू का बटन प्रेस कर सकते हैं या फिर यहाँ पे माउस से क्लिक कर सकते हैं, जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। जैसे ही माउस से सेव पे क्लिक करेंगे और इसको करेंगे यस और इसे करेंगे ओके। ओके करने के बाद दोस्तों ये अकाउंट का सेक्शन आ गया। उसके बाद आप उसको एंटर एंटर करके ओके और इसको करेंगे ओके, यस करेंगे। अब हमारा जो बिल है वो सेव हो चुका है। अब अगर हमें देखना है कि सेव हुआ है या नहीं हुआ है तो अब हम यहाँ पे आ सकते हैं मॉडिफाई में आके उस बिल नंबर को मेंशन करेंगे और ओके करेंगे। तो ये देखिए हमारा बिल यहाँ पे चढ़ चुका है। अब बिल चढ़ने से क्या है कि हमारा स्टॉक भी मेंटेन होता हुआ जाएगा। तो अब हम चलते हैं डिस्प्ले में stock, closing stock, balance only, all item और एंटर एंटर करके इसे ओके कर देते हैं। तो ये देखिए अब एसर का जो हमारे पे आइटम है उसकी पचास क्वांटिटी हमारे पास अवेलेबल है और ये जो कीबोर्ड प्लस माउस कॉम्बो है उसकी पचहत्तर क्वांटिटी अवेलेबल है। अब पचहत्तर कैसे है ये भी आपको क्लियर हो गया होगा कि सत्तर तो हमने परचेज किया है और पांच जो है हमारे पास पहले से ओपनिंग था। अब मान लीजिए दोस्तों कि अब आपको परचेज में कोई करेक्शन करनी है कि मेरे से रेट गलत हो गया, क्वांटिटी गलत हो गई, तो मॉडिफाई में आना है, उसका बिल नंबर डालना है, एंटर एंटर करना है। अब यहाँ पे दोस्तों ये ओपन हो चुका है। अब सपोज कि हमसे इसका प्राइस गलत हो गया है सर का, तो दोबारा से आपको कंटिन्यूसली एंटर एंटर करके उस आइटम पर आना है। अभी हम एसर पे आए, अब इसका जो प्राइस है सपोज उनतीस सौ रुपये था, हमने गलती से तीन हजार रुपये डाल दिया, तो मैंने वो चेंज कर दिया। क्वांटिटी चेंज करना चाहूँ क्वांटिटी चेंज कर सकता हूँ, ठीक है, पार्टी चेंज करना चाहूँ पार्टी चेंज कर सकता हूँ। तो कुछ भी आप यहाँ पे चेंज करके फिर से सेव कर दें। अब जब आप सेव करेंगे तो वही सारे ऑप्शन आएंगे, आप इसको ओके करें और फिर अकाउंट्स वाले को भी ओके करें और इसे यस करें। तो अब देखिए अब हमारा इसका प्राइस जो है अपडेट हो चुका है। दोबारा एंटर करके देखें तो ये देखिए यहाँ पे उनतीस सौ रुपये अपडेट हो चुके हैं। पहले जो थे आ रहे थे वो तीन हजार रुपये, इसका अमाउंट भी कम हो गया, पहले दो लाख बानवे हजार था, दो लाख छियासी हजार सात सौ चालीस है। तो इस तरीके से परचेज को आप मॉडिफाई कर सकते हैं। अब ऐसे ही दोस्तों अगर आपको सेल करनी है, यानी कि जो हमारे पास अभी परचेज आनी थी, स्टॉक आना था, सब कुछ मैच हो गया, अब हम सेल कर रहे हैं। इसमें सेल किसे करेंगे, जिसको भी हम सामान बेचेंगे। तो मैंने एंटर किया और ऐड पे क्लिक किया। अब ऐड पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे भी आपको मेन पे एंटर करना है और मेन पे एंटर करने के बाद यहाँ तो आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं या फिर करंट डेट जो आपकी होती है करंट डेट को ही आप मेंशन करके अपनी सेल करें। और यहाँ पे आपको अच्छे से पता लग गया दोस्तों। और दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है, अगर आप यहाँ पे कोई भी मिस्टेक करते हैं तो आपकी जीएसटी या आपकी जो भी टैक्स कैलकुलेशन में बिल्कुल खराब हो जाएगी। तो आप यहाँ पे हमेशा आइटम लें और आई और एल का ध्यान रखें कि अगर आपकी पार्टी आपके स्टेट के बाहर की है तो आई ले, अगर स्टेट के अंदर की है तो एल ले। तो जैसे कि मैंने एल ले लिया। अब मैंने जो सेल किया है यहाँ पे पहले से ऑलरेडी बना हुआ है राम एंटरप्राइजेस। अगर मान लीजिए पार्टी आपकी यहाँ पे नहीं बनी है तो एफ थ्री से आप बना सकते हैं, जैसे कि हमने परचेज में बनाया। तो अभी मैं राम एंटरप्राइजेस सेलेक्ट करता हूँ, मेन स्टोर, उसके बाद एंटर। अब यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया एसर और मैं इनको दो क्वांटिटी सेल करना चाहता हूँ पांच हजार रुपए के हिसाब से, जीएसटी लगा के ग्यारह सौ सॉरी ग्यारह हजार आठ सौ रुपए का इसका बिल बन चुका है। अब ऐसे ही मुझे अगर दूसरा आइटम देना तो मैंने एंटर किया और दूसरे आइटम को मैंने कीबोर्ड माउस को मैंने दे दिया एक, और ये उन्नीस उन्नीस सौ प्लस जीएसटी बाईस सौ रुपए का बन गया। अब टोटल बिल जो बन गया इनका वो बन गया चौदह हजार बयालीस रुपए का, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। अगर इनको हमें कोई डिस्काउंट देना है या कोई इनके ऊपर चार्जेस जोड़ने हैं तो जो नीचे आप देख पा रहे हैं ऑप्शन, ऐसे ही आपको परचेज में भी करना है। परचेज में हमने स्किप कर दिया, लेकिन आप यहाँ से समझ के परचेज में भी कर सकते हैं।
अब देखिए अगर मैं चाहता हूँ कि ये सामान भेजने का मेरा फ्रेट चार्ज लगता है दो सौ रुपए, तो मैं यहाँ पे दो सौ रुपए एड ऑन कर सकता हूँ। या मैं चाहूँ कि जो इसका चौदह हजार का बिल बना है इसको मैं डिस्काउंट इसको दे देता हूँ, तो मैं अब यहाँ पे नीचे आने के लिए या तो माउस से क्लिक कर सकते हैं या टैब से। तो मैंने टैब का बटन प्रेस किया। अब सबसे पहले मैं चाहता हूँ कि इसको डिस्काउंट एप्लीकेबल हो जाए, तो मैंने डिस्काउंट पे एंटर किया। अब आपके पास दोनों ऑप्शन है, आगे जो ऑप्शन है वो परसेंटेज का है, और अगर आप परसेंटेज में नहीं देना चाहते एंटर करके अमाउंट में भी दे सकते हैं। तो सपोज मैं परसेंटेज में देना चाहता हूँ पांच परसेंट का, तो पांच परसेंट के हिसाब से सात सौ दो रुपए दस पैसे का इसका डिस्काउंट हो गया। उसके बाद मैंने यहाँ पे टाइप किया F R freight and forwarding charge, enter किया और मैंने जोड़ दिया कि ढाई सौ रुपए इसका फ्रेट चार्ज है। तो इस तरीके से जो भी बिल सेंट्री है, जो एक बिल बनने के बाद के ऑप्शन होते हैं discount, freight charge, labour charge, तो ये सारी चीज आप यहाँ पे लगा सकते हैं। और उसके बाद आपको सेव पे क्लिक करना है या एफ टू करके भी सेव कर सकते हैं और उसके बाद ओके करना है। ओके करने के बाद इसे आप यस करें और यस करने के बाद यदि आपका प्रिंटर लगा हुआ है तो आप अपने इस प्रिंट को निकाल सकते हैं। अब जैसे कि देखिए मैंने ये प्रिंट अभी ये जो बिल बनाया, अब ये देखिए ध्यान से, यहाँ हमारा यहाँ पे जीएसटी, हमारी डिटेल्स, हमारा एड्रेस जो है वो टॉप में आ जाएगा। उसके बाद बिल नंबर, डेट और उसके बाद कहाँ पे ये माल गया है, लेबर चार्ज एप्लीकेबल है या नहीं है वो, और उसके बाद किस पार्टी को बिल हुआ है और किस पार्टी को जो है शिपिंग जा रही है। तो सेम पार्टी हमारी, तो सेम नाम यहाँ पे आपके सामने शो हो रहा है। उसके बाद क्या क्या आइटम हमने दिए, जैसे कि ये देखिए हमने इसमें कीबोर्ड, माउस प्लस और उसके बाद एसर मॉनिटर, क्या रेट दिया हमने, क्या जीएसटी उस पर लगा, तो सारी डिटेल इस पर मेंशन है। और ये इसमें कहीं पर भी क्या है कोई वाटरमार्क नहीं है कि कहीं वाटरमार्क आ रहा हो फ्री सॉफ्टवेयर है इसलिए, तो कोई वाटरमार्क नहीं है इस पर। इस तरीके से आप कर सकते हैं। अब दोस्तों इसमें प्रिंट निकाल के आप अपने स्टैम्प या रिसीवर के सिग्नेचर वो भी ले सकते हैं। सब कुछ एक बाय डिफॉल्ट बना हुआ है कंपनी की तरफ से, ताकि आपको कुछ भी चेंजेस या एड ऑन कराने की जरूरत ही ना पड़े। तो सारी चीजें जो है जीएसटी के अकॉर्डिंग है और पूरा लीगलाइज है, मतलब जैसा गवर्नमेंट ने अप्रूव किया हुआ है बिल होना चाहिए वैसे ही ये बिल है पूरा। तो आप इसको अब प्रिंट करके दे सकते हैं आगे। ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों सेल बिल में भी ये केस आ सकता है कि सर हमने जो बिल बनाया है उस बिल के अंदर हमें कुछ करेक्शन करनी है, सपोज रेट करेक्शन करना है या आइटम का करेक्शन करना है, क्वांटिटी करेक्शन करना है, तो सेम इसमें भी सिचुएशन है। आप सेल पे एंटर करें और यहाँ पे मॉडिफाई का ऑप्शन है, एंटर करें और उस बिल नंबर को आप यहाँ मेंशन करें, ओके करें। अब यहाँ पे भी वो सारी सिचुएशन कि सर जो एसर मॉनिटर है वो दो हमने डाल दिए गलती से, जबकि एक था वो, तो आपको कंटिन्यूअसली एंटर एंटर करना है। अब यहाँ पे देखो हमने एक कर दिया, अब इसका बिल जो है वो बन गया नौ हजार पांच हजार प्लस जीएसटी के हिसाब से। उसके बाद लास्ट वाले में सर सब कुछ ठीक था पर अठारह सौ का रेट था तो हमने अठारह सौ कर दिया। तो सब कुछ यहाँ पे क्या अपडेट हो गया। पहले देखो इसका ग्यारह हजार कुछ का बिल बन रहा था, अब सात हजार का बिल हो गया। अब हम इसको सेव कर देते हैं, ओके कर देते हैं इसको।
और इसे यस करते हैं और एक बार अपने प्रिंट आउट पे भी चेक कर लेते हैं कि प्रिंट आउट पे इफेक्ट आया है या नहीं। तो जो आपके बिल में इफेक्ट होगा वही प्रिंट आउट पे इफेक्ट होगा। तो ये देखिए प्रिंट आउट पे आप इफेक्ट देख पा रहे हैं कि अब क्वांटिटी यहाँ पे एक एक हो गई है और जो अमाउंट पहले ग्यारह बारह हजार रुपए का था, अब यहाँ पे जो आपका बनता है सात हजार आठ सौ बहत्तर रुपए। तो ये तो जो भी चीज है आप अपडेट कर सकते हैं। और लिस्ट में क्या, जैसे कि मैं बता चुका हूँ कि लिस्ट में आप जैसे ही एंटर करेंगे तो जितनी भी अब तक की आपने सेल करी है वो लिस्ट आपके सामने आ जाएगी पूरी, जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो इस तरीके से जो है आप अपने बिजी एक्सप्रेस वर्जन में जो कि फ्री है कम्प्लीटली, आप इसमें अपनी परचेज एंट्री कर सकते हैं, सेल एंट्री कर सकते हैं और स्टॉक आपका ऑटोमेटिक लेस होगा, प्लस होगा। अभी देखिए जैसे हमने ये क्वांटिटी सेल करी है तो अब ये मेरे पास उनचास पीस बचा है, जबकि मेरे पे पचास आया था और ये मेरे पे पचहत्तर था पहले, अब ये चौहत्तर आया। आप इसी पे एंटर करके चाहे तो उसकी डिटेल भी देख सकते हैं। तो देखिए मेरे पास क्या है, सत्तर पीस आया, पांच पहले का ओपनिंग था ऊपर अगर आप देख पा रहे हो तो पचहत्तर हो गया। एक मैंने राम एंटरप्राइज को सेल कर दिया, चौहत्तर बचे। तो इस तरीके से एंटर करके आप इसकी डिटेल को भी देख सकते हैं। I hope दोस्तों कि आपको समझ में आया होगा कि कैसे हमको इसमें परचेज करना है, कैसे हमें सेल करना है और कैसे हमें रिपोर्ट देखनी है स्टॉक की, की और कैसे कैसे कितनी कितनी क्वांटिटी कहाँ पे हमारी कंज्यूम हो रही है। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन है आपका तो मुझे कमेंट के थ्रू बता सकते हैं कि सर ये क्वेश्चन है, इसके बारे में हम जानना चाहते हैं, तो उस, उससे रिलेटेड हम कुछ चीज को एनालाइज करके आपको सोल्यूशन दे देंगे। और दोस्तों कैसे सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करना है, कैसे उसको एक्टिवेट करना है जो कि हंड्रेड परसेंट फ्री है, तो उसके लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाल दिया है, आप जाके वहां पे देख सकते हैं या आई बटन में भी जाके चेक कर सकते हैं ताकि आप इसको डाउनलोड करें और एक्टिवेट कर सकें। फ्री वर्जन है, फ्री सारी चीज इसके अंदर अवेलेबल है जिसमें आप अपनी बिलिंग, अकाउंटिंग, इन्वेंट्री मैनेज कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे की और भी वीडियो आपको मिल सके और भी चीजें जो है आप इसमें जान सकें। Thanks for watching.
Hello दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में आज हम जानेंगे कि जो आपने बिजी एक्सप्रेस में free billing software को डाउनलोड किया और उसमें आइटम बनाया, आपने पार्टी बनाई, उसके बाद हमने परचेज एंट्री करी, सेल एंट्री करी। अब दोस्तों इस वीडियो में आज हम समझेंगे कि जो हमने परचेज एंट्री करी है और जो हमने सेल एंट्री करी है उसके अकाउंट को यानी कि उसके बैलेंस को कैसे मेंटेन करें, यानी कि जिससे हमने परचेज ली है, सामान खरीदा है, हम उसको कैसे पेमेंट की एंट्री करें ताकि उसका जो लेजर बैलेंस है वो मेंटेन रहे। ऐसी जिनको हमने सामान सेल किया है उनसे हमें क्या कितना अमाउंट लेना है और कितना पेंडिंग है और कैसे क्या इसकी स्टेटमेंट देखनी है, पी डी एफ कैसे बनाना है उसका, तो ये इस वीडियो में इस, इस बार हम जानेंगे। तो बने रहे मेरे इस वीडियो में। और दोस्तों अगर आपने सॉफ्टवेयर को डाउनलोड नहीं किया है तो जाके आप जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लिक कर सकते हो उस वीडियो पे और डाउनलोड करिए सबसे पहले और उसको एक्टिवेट करिए जो कि हंड्रेड परसेंट फ्री है। और उसके बाद फिर आप अपने आइटम और पार्टी और परचेज सेल की वीडियो को देख सकते हैं जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आप नए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि और भी इस तरह की नई वीडियो, नई इन्फॉर्मेशन चीजें आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसे कि है पिछली वीडियो में आपने समझा कि कैसे हम परचेज एंट्री करें, जैसे कि हमने इसमें परचेज एंट्री किया भी है और आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि हमने जो परचेज किया था वो डी एफ एस एंटरप्राइजेस से किया है और लगभग इनका अमाउंट जो है दो लाख छियासी हजार सात सौ चालीस रुपए। तो अब हमें ये चेक करना है, हमको इन्हें पेमेंट करनी है, तो हम कैसे पेमेंट करें कि इनका टिल बैलेंस क्या है और कितना हमें पे करना है। तो इसके लिए दोस्तों आपको आना है डिस्प्ले के मेन्यू में, जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ट्रांजेक्शन के नेक्स्ट पे ये डिस्प्ले। इस डिस्प्ले पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दोस्तों तीसरे नंबर पे ऑप्शन आ रहा है अकाउंट बुक्स। आप जैसे ही अकाउंट बुक्स पे आप एंटर करेंगे, जैसे हमने इस पे एंटर किया है, तो यहाँ पे आपको अब चूज करना है लेजर। जैसे ही लेजर पे एंटर करेंगे तो अब आगे आप देखिए लेजर पे हमें लेना है अकाउंट वाइज। अकाउंट वाइज के बाद स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड के बाद वन अकाउंट, और यहाँ पे आप टाइप करेंगे डी एफ एस। तो मैंने डी एफ एस पे एंटर किया और यहाँ डेट मेंशन कर दिया मैंने कंप्लीट, जब से जब तक मैं चाहता हूँ, और उसके बाद इसको ओके कर दिया। अब ओके करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे इनकी स्टेटमेंट निकल के आ गई है कि टिल सत्रह सात तक का जो इनका बैलेंस है वो है दो लाख छियासी हजार सात सौ चालीस रुपए का, यानी कि जो हमें पे करना है इनको वो पे करना है दो लाख छियासी हजार सात सौ चालीस रुपए। अब इसमें से आप सपोज ये करके चलिए कि हमने इनको एक लाख सत्तर हजार रुपए पे कर दिए, तो इसके लिए क्या करना है, इसके लिए आपको आना है दोस्तों दोबारा से ट्रांजेक्शन के मेनू में, और यहाँ पे आप ट्रांजेक्शन के मेनू में आने के बाद पेमेंट पे एंटर करेंगे। जिनसे भी हम सामान खरीदेंगे उनको हम पेमेंट की एंट्री करेंगे। तो आप देखिए हम पेमेंट पे जाते हैं और हर जगह पे आपको जो तीन ऑप्शन मिलते हैं वो इस पे भी आपको मिलेगा। ऐड मतलब नया ऐड करने के लिए, और मॉडिफाई यानी कि पहले से कोई ऐड है उसके लिए, और लिस्ट लिस्ट निकालने के लिए। तो सबसे पहले हम ऐड करेंगे, एंटर करेंगे और यहाँ पे डेट मेंशन करना है आपको। सपोज कि इनको पेमेंट हमने जो है आज की डेट में उन्नीस तारीख की डेट में हमने इन्हें पेमेंट कर दी है, तो उन्नीस जीरो सात दो हजार तेईस। उसके बाद एंटर किया मैंने। एंटर करने के बाद यहाँ पे आपको not applicable रखना है और एंटर करके सबसे पहले आपको पार्टी का नाम सिलेक्ट करना है। तो पार्टी का नाम है डी एफ एस और एंटर किया। अब दोस्तों जैसे पार्टी का नाम आप सिलेक्ट करेंगे तो इनका करंट बैलेंस क्या चल रहा है वो नीचे की साइड में आपको दिखता भी रहेगा। जैसे कि हमने बात करी कि हमने इनको एक लाख सत्तर हजार रुपए की पेमेंट कर दी है, तो हमने मेंशन किया। अब जैसे ही आप पेमेंट डाल के एंटर करेंगे तो एक ये विंडो ओपन हो जाएगी आपकी बिल एडजस्टमेंट की। मतलब यहाँ पे हम आपको ये बताना है कि कौन से बिल का आपने पेमेंट किया, मतलब कोई रेफरेंस आपको यहाँ बताना है। तो आपको एंटर करना है, एडजस्टमेंट पे एंटर करना है, फिर से एंटर करना है, और ये इनका बिल आया था ई आर तीन सौ तिरपन, दो लाख छियासी हजार में से हमने एंटर किया, एक लाख सत्तर हजार रुपए हमने इनको पे कर दिए, ओके किया।
अब यहाँ पे दोस्तों आप डाल सकते हैं कोई भी शॉर्ट नरेशन। मान लीजिए किसी अगर आपने कैश दिया है तो किसी पर्सन ने जाके आप ये पे किया है इनको, या इनका पर्सन आपके पास आया वो डाल सकते हैं, या फिर आपने इनको यू पी आई किया है, चेक चेक दिया है तो वो नंबर डाल सकते हैं। सपोज कि मैंने इनको यू पी आई किया है तो यू पी आई का जो भी रेफरेंस नंबर है मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया और उसके बाद मैंने एंटर किया। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे कैश आ रहा है। अब यू पी आई जो मैं करूंगा वो तो मेरे बैंक अकाउंट से होगी, तो यहाँ पे मुझे एक अकाउंट बनाना पड़ेगा सबसे पहले। तो अकाउंट बनाने के लिए एफ थ्री करना है और एफ थ्री करके सपोज कि आई सी आई में है हमारा अकाउंट तो आई सी आई बैंक, और उसके बाद एंटर एंटर करके ग्रुप में आपको दोस्तों बैंक अकाउंट सेलेक्ट करना है जो कि सबसे ऊपर आ रहा है, और उसके बाद आप इसको सेव करेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमने बैंक से पे किया है और उसके बाद एंटर एंटर करके सेव कर दिया। तो दोस्तों ये हमारी पेमेंट की एंट्री कंप्लीट हो चुकी है। अब हम जो है स्टेटमेंट जाके चेक करते हैं। तो डिस्प्ले पे जाकर accounts, ledger, account wise, standard, उसके बाद वन अकाउंट और पार्टी हमने सेलेक्ट कर रखी है पहले से, और एंटर एंटर करके ओके कर देंगे। तो अब देखिए दोस्तों यहाँ पे जो आपको दिखाई दे रहा है सत्रह तारीख की तो हमने इनसे परचेज ली है, उन्नीस को हमने इनको पेमेंट कर दी अपने आई सी आई बैंक से, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। अब जो इनकी जो बिल था वो आया था दो लाख छियासी हजार सात सौ चालीस का, बट हमने इनको पार्ट पेमेंट करी है एक लाख सत्तर हजार की। अब जो इनका बैलेंस रह गया है जो हमें पे करना है वो एक लाख सोलह हजार सात सौ चालीस रुपए। तो देखिए इनका अकाउंट किस तरीके से यहाँ पे मेंटेन हो रहा है। अब दोस्तों अगर इन्हें पी डी एफ भेजना है तो आप यहाँ पे जो है ऊपर की साइड में जो आप ऑप्शन देख रहे हैं एक्सपोर्ट का, आप अल्ट ई भी प्रेस कर सकते हैं या डायरेक्ट माउस से यहाँ पे क्लिक भी कर सकते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ पे पी डी एफ सेलेक्ट कर लिया और एंटर एंटर करके ओके कर दिया और इसे यस करेंगे। तो अब देखिए दोस्तों इनकी स्टेटमेंट यहाँ पे रेडी हो गई। अब ये इनको आप चाहें तो भेज सकते हैं अगर उस केस में कि अगर सामने वाली पार्टी आपसे मांगती है तो। अब जैसे हमने ये परचेज की पार्टी के लिए किया है, यानी कि अगर मुझे चेक करना है कि डी एफ एस को कितना देना है तो मैं ऐसे जाके इनकी स्टेटमेंट चेक कर सकता हूँ। अब ऐसे ही सेल के के, सेल का केस है। अब सेल के केस में देखिए हमने यहाँ पे जो बैलेंस जो सेल जनरेट किया था वो राम एंटरप्राइजेस पे किया था, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। तो राम एंटरप्राइजेस का हमने जो स्टार्टिंग में लेजर बनाया था तो पंद्रह हजार रुपए का ओपनिंग भी डाला था और हमने उसके बाद इनको सेल कर दिया अठहत्तर सौ रुपए का, अठहत्तर सौ बहत्तर रुपए अस्सी पैसे का। तो अब हम इसकी भी स्टेटमेंट चेक करते हैं तो सेम सिचुएशन वही है, डिस्प्ले में जाके अकाउंट बुक, लेजर और लेजर में अकाउंट वाइज, स्टैंडर्ड और स्टैंडर्ड में वन अकाउंट, और यहाँ पे अब हम टाइप करेंगे राम एंटरप्राइजेस, इनकी भी डेट मेंशन कर दी और ओके करते हैं। तो देखिए आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि हमने जो इनको बिल किया था वो उन्नीस तारीख को किया था और बिल नंबर इनका ये है अठहत्तर सौ बहत्तर रुपए का किया था, लेकिन यहाँ पे बैलेंस टोटल बाईस हजार शो कर रहा है। क्यों शो कर रहा है? क्योंकि हमने इनको जब इनका लेजर बनाया तो पंद्रह हजार रुपए का ओपनिंग भी था, मतलब कि पंद्रह हजार रुपए हमें इन्हें पहले के भी पैसे लेने थे। तो पंद्रह हजार रुपए को जोड़ोगे आप और अठहत्तर सौ रुपए को जोड़ोगे तो यहाँ पे ये बाईस हजार आठ सौ बहत्तर रुपए हो जाएंगे।
अब यहाँ पे सपोज करके ये चलिए कि इन्होंने बीस हजार की पेमेंट हमें कर दी है, तो अगर किसी भी पार्टी से आपको पैसा मिलता है तो उसके लिए आप क्या करेंगे, रिसिप्ट की एंट्री। रिसिप्ट की एंट्री मोस्टली यानी जिनको आप सामान सेल कर रहे हैं, ठीक है। तो रिसिप्ट की एंट्री आपने यहाँ पे एंटर करना है और ऐड करना है। ऐड करने के बाद मेन पे ऐड करके अब यहाँ पे डेट मेंशन करना है कि कब आपको रिसीव हुआ। तो मैंने डाल दिया कि मुझे उन्नीस तारीख को ही रिसीव हुई और उसके बाद मैंने एंटर किया, एंटर। अब यहाँ पे आपको पार्टी सिलेक्ट करनी है तो मैंने सिलेक्ट कर लिया राम एंटरप्राइजेस। अब यहाँ पे जैसे कि मैंने बताया बाईस हजार का इनका बैलेंस है, लेकिन हमें बीस हजार रुपये रिसीव हो गया और एंटर किया मैंने। अब यहाँ पे आपको बताना है एडजस्टमेंट कि मतलब किस किस एडजस्टमेंट से आपको ये पैसा मिला। तो एडजस्टमेंट पे मैंने एंटर किया, एंटर। सबसे पहले तो मुझे पंद्रह हजार रुपये वो मिल गए जो लास्ट पंद्रह हजार का बैलेंस था ओपनिंग का वो, फिर दोबारा एडजस्टमेंट, फिर एंटर किया और फिर बाकी जो पैसा मिला है वो हमें बिल नंबर वन से मिला पांच हजार रुपये। तो उसके बाद हमने ओके कर दिया। और यहाँ पे भी हम वो डाल सकते हैं, सपोज कि इन्होंने यू पी आई किया या कैश पे किया, तो हमने डाल दिया cash pay on counter, sorry on counter. अब ये कर दिया हमने और यहाँ पे हमने एंटर किया और हमने अपना कैश इन हैंड सेलेक्ट कर लिया। अगर यू पी आई या चेक देते तो हम डालते अपने बैंक का। अब एंटर एंटर करके हमने सेव कर दिया। अब इसकी भी स्टेटमेंट चेक करते हैं सेम सिचुएशन पे आके, display, accounts books, ledger book, account wise, standard और वन अकाउंट, और उसके बाद आप इसको डायरेक्टली ओके कर देंगे। तो देखिए इनकी स्टेटमेंट क्या बन रही है। अब जो इनको पे करना है वो कितना पे करना है, दो हजार आठ सौ बहत्तर रुपए अस्सी पैसे। और पहले का जो बैलेंस था बाईस हजार था, उसके बाद हमें बीस हजार इनके मिल गए हैं। अब इतना बैलेंस पेंडिंग है। अगर सामने वाली पार्टी भी आपसे पी डी एफ मांगती है तो आप क्या है सेम यही करेंगे, ऊपर जो एक्सपोर्ट का ऑप्शन है या अल्ट ई करके आप क्लिक करेंगे और पी डी एफ एक्सेल पार्टी जो भी आपसे मांग रही है वो आप जनरेट कर सकते हैं, तो जो कि हमने अभी शुरू में देख लिया। तो इस तरीके से जो है आप कर सकते हैं। अगर पेमेंट में भी सिचुएशन ये बनती है कि जो हमने पेमेंट की एंट्री करी या जो हमने रिसिप्ट की एंट्री करी उसमें हमसे मिस्टेक हो गई, तो आपको एंटर करना है, मॉडिफाई पे एंटर करना है और एंटर एंटर करके ओके करना है। और उसके बाद आप यहाँ पे जो है चेंज कर सकते हैं। मान लो ये अमाउंट गलत हो गया, जो भी आपको चेंजेस करने हैं चेंज करके आप इसको वापस सेव कर दें। तो इस तरीके से आप अपने पेमेंट की भी और रिसिप्ट की भी चीजों को ठीक कर सकते हैं। I hope दोस्तों कि आपको समझ में आया होगा कि जिनको भी हम सेल कर रहे हैं या जिनसे भी हम परचेज ले रहे हैं तो इनका अकाउंट भी हमें कैसे मेंटेन करना है, यानी कि जो भी इनसे हमें बैलेंस आता है या जो भी हम बैलेंस आगे पे करते हैं, इस बीच जो भी इनकी स्टेटमेंट है हम कैसे इनको मैनेज रखें ताकि हमें पता रहे कि हमें पार्टी को क्या पे करना है या क्या देना है। बाकी दोस्तों वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलती रहे। और दोस्तों बने रहें इस वाले सीरीज में आप आगे, और जो इसकी वीडियो है रिपोर्ट्स की वो भी आपको मिलने वाली है।
हेलो दोस्तों, दोस्तों इस वीडियो में आज हम जानेंगे कि जितनी भी चीजें हमने पिछली सीखी है कि आइटम कैसे बनाते हैं, पार्टी कैसे बनाते हैं, हमने जो भी सेल परचेज करी है पार्टी के अकॉर्डिंग, तो अब हम इनकी रिपोर्ट्स को कैसे देखें कि हमें कितना सेल है या फिर हमारे पास कितनी परचेज है या जो भी हमने आइटम बनाया है उसका क्लोजिंग स्टॉक क्या है। तो ये सारी रिपोर्ट्स का एक पार्ट है। तो रिपोर्ट्स हम कैसे देखें ये इस वीडियो में दोस्तों हम जानेंगे। अगर आपने सबसे पहला वीडियो नहीं देखा जिसमें बिजी एक्सप्रेस जो है हंड्रेड परसेंट फ्री है, तो आप जाके वो वीडियो देखें और डाउनलोड करें और एक्टिवेट करें और बाकी की सारी चीजें सीखें। और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें अगर आप नए हैं, क्योंकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आगे आपको और भी मिलती रहेगी। और दोस्तों साथ ही साथ हम जानेंगे इसमें कि जीएसटी रिपोर्ट्स भी अगर हमें निकालनी है तो वो कैसे निकालें। तो बने रहे मेरे इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि जो भी हमने ट्रांजेक्शन्स करे हैं, जैसे कि सेल्स में जाके लिस्ट और यहाँ पे डेट डिफाइन करके इतनी ट्रांजेक्शन जो है हमने इसमें करी हुई है, और जो भी हमारे पास परचेज आई है, परचेज कितनी आई है उसकी भी लिस्ट हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ तो हम एक बेसिक रिपोर्ट देख पा, पा ही रहे हैं कि हम कितनी हमारे पास परचेज आई है या कितनी हमारे पास सेल्स है, ये तो एक बेसिक रिपोर्ट है ही। बट हमें और भी डीपली रिपोर्ट देखनी है, क्लोजिंग स्टॉक क्या है या लेजर वाइज स्टेटमेंट क्या चल रहा है, ठीक है। तो और भी ऐसी बहुत सी रिपोर्टें जो है आपको यहाँ पे मिलती है डिस्प्ले के अंदर। तो डिस्प्ले में जैसे ही आप आएंगे, सबसे पहली रिपोर्ट जो है इसमें फाइनल रिपोर्ट है, यानी कि फाइनल रिजल्ट्स जो हमारे पूरे कंपनी से रिलेटेड होता है कि पूरी कंपनी में बैलेंस शीट क्या चल रहा है, प्रॉफिट एंड लॉस क्या चल रहा है, और जो भी जो भी पेमेंट रिसिप्ट्स के अकाउंट्स हैं, इनकम है, एक्सपेंडिचर है, तो ये सारी चीजें। तो सबसे ज्यादा जो यूज होने वाला इसमें जो है वो यही है कि आप प्रॉफिट एंड लॉस देख सकते हैं। अब जैसे मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया डेट, और इसमें आप जो है चाहते हैं कि मुझे क्लोजिंग स्टॉक के साथ देखना है, जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं, तो ये सारे ऑप्शनल है, आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं इसको कि मुझे ये भी देखना है, मुझे सौ सेकंड लेवल भी देखना है डिटेल्स का। तो ये सारे के सारे क्या है, ऑप्शनल लेवल है। अगर आप चाहते हैं कि नहीं हाँ मुझे देखना है, तो आपने इस पे यस कर दिया और एंटर एंटर करके ओके कर दो। तो अब इस तरीके से जो है आपको आपकी जो भी प्रॉफिट एंड लॉस की रिपोर्ट्स है वो दिखाई दे रही है। अब इसमें जो नेट प्रॉफिट हमें दिखा रहा है वो यही दिखा रहा है कि हमें कितने का प्रॉफिट हो गया, छिहत्तर सौ अट्ठाईस रुपए का नेट प्रॉफिट, और टोटल तिहत्तर सौ रुपए, क्योंकि इसमें ढाई सौ रुपए लेस हो गए। ढाई सौ रुपए की चीज के डिस्काउंट से रिलेटेड या फिर एक्सपेंस में परचेज में हमने कोई एक्सपेंस किया होगा उससे रिलेटेड, तो ये आपका प्रॉफिट एंड लॉस आ गया। अब ऐसे ही अगर हमें बैलेंस शीट देखना है तो हम बैलेंस शीट पे एंटर करके हॉरिजॉन्टल और यहाँ पे भी डेट डिफाइन करके आप यस नो यस नो करके जो चीजें आप चाहते हैं वो देख सकते हैं। अब प्रॉफिट अब प्रॉफिट फॉर the period क्या चल रहा है, उसके बाद कैपिटल अकाउंट्स क्या है, कितने हैं हमारे पास, और उसके बाद क्या करंट लाइबिलिटीज हमारे पास चल रही है। तो जैसे कि ये भी लाइबिलिटी है सन्ड्री क्रेडिटर, यानी कि जो परचेज की पार्टी है उनको हमें अभी इतना पे करना है। उसके बाद क्या आपका बैंक है, कैश है, स्टॉक इन हैंड है, सन्ड्री डेटर्स है, फिक्स एसेट्स क्या है, तो ये सारी चीजें आपको बैलेंस शीट में मिल जाती है। अब इसी तरीके से पेमेंट एंड रिसिप्ट्स है, आपको कौन से महीने से कौन से महीने तक का देखना है, और उसके बाद आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगा कि डेटर से क्या आना है, क्रेडिटर को क्या देना है, ये सारी चीजें। तो एक ओवरव्यू आप कर सकते हैं कि बाहर कितना देना है और या बाहर से हमें कितना लेना है। तो ये है आपको फाइनल रिजेक्ट में मिलता है। उसके बाद ट्रायल बैलेंस है, ट्रायल बैलेंस में आप अपने सारी चीजों को क्लोजिंग स्टॉक का देख सकते हैं, और हर जगह पे जैसे मैंने बताया ऑप्शनल है, आप कुछ चीजों को यस नो करके और भी डिटेल में रिपोर्ट देख सकते हैं। तो ये तो हमारी एक फाइनल रिपोर्ट होती है जो balance sheet, profit and loss से रिलेटेड है। उसके बाद अकाउंट्स, अब अकाउंट्स में आप डे बुक देखना चाहते हैं या लेजर देखना चाहते हैं या कैश इन बैंक देखना चाहते हैं। तो जैसे ही मैं कैश इन बैंक पे एंटर करता हूँ और कैश पे एंटर करके डेट डिफाइन करता हूँ तो ये मेरा कैश चल रहा है। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं कि मैंने इस कैश से जो है राम एंटरप्राइजेस को पेमेंट की हुई है। उसके बाद परचेज मेरे पे आई है सात हजार रुपए की, उसके बाद एक सेल्स भी मैंने की हुई है। तो ये सारी चीजें कैश से रिलेटेड होकर गई। अब ऐसे ही हम लेजर पे आते हैं तो लेजर में हम अपने अकॉर्डिंग, जैसे मैंने कहा कि अकाउंट वाइज, अब स्टैंडर्ड आप एंटर करके अब आप ग्रुप ऑफ अकाउंट भी देख सकते हैं, ऑल अकाउंट भी देख सकते हैं या सिलेक्टेड अकाउंट भी देख सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं वन अकाउंट देखना चाहता हूँ डी एफ एस का, डी एफ एस एंटरप्राइजेस, और डेट डिफाइन करके मैं इसकी जो भी स्टेटमेंट है आज तक की वो मैं यहाँ पे देख सकता हूँ कि देखिए सत्रह तारीख को ट्रांजेक्शन हुई है हमारी परचेज की, फिर उन्नीस तारीख को हमारी ट्रांजेक्शन हुई है पेमेंट्स की। तो इस तरीके से जो है आप अकाउंट वाइज देख सकते हैं। अगर आप ऑल देखना चाहें तो ऑल पे एंटर करके भी देख सकते हैं। ये जैसे हमने इसको ऑल किया, अभी सारे अकाउंट्स हमें यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं जिसके ओपनिंग क्लोजिंग जो भी उसका बैलेंस है वो हमें यहाँ पे शो हो रहा है। तो इस तरीके से जो है अकाउंट की आप रिपोर्ट्स देख सकते हैं। कैश इन बैंक आपने देखा, अकाउंट रजिस्टर्ड, अकाउंट रजिस्टर्ड में क्या सेल देखनी है आपको, परचेज देखनी है। जैसे मैंने सेल देखनी है तो मैंने all type, all parties, all और यहाँ पे एंटर एंटर करके इसको ओके कर दिया। तो अब ये मेरी पूरी की पूरी सेल्स है जो मैंने करी है इस पूरे पीरियड में, जो भी हमने डेट डाली है। अब जैसे कि यहाँ पे राम एंटरप्राइजेस की जो भी सेल करी है हमने, टोटल ओवरऑल सेल जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे बीस हजार चार सौ अंठानवे रुपए की है ओवरऑल सेल। अब इसी तरीके से आप अपना परचेज रजिस्टर्ड खोलें कि परचेज रजिस्टर्ड मुझे सारी पार्टियों को देखना है इतनी तारीख से लेकर इतनी तारीख तक, तो दो ही परचेज हमने करी है। ओवरऑल हमारी टोटल अगर देखें तो टोटल हमने दो पचानवे की हमने यहाँ पे परचेज की है।
तो इस तरीके से और भी इसमें sale returns, purchase, payment registered, receipt registered. तो पेमेंट रजिस्टर्ड में हमने एंटर किया तो जितने भी हमारे पास से पेमेंट्स गई है उन सब के रिकॉर्ड्स यहाँ पे आ जाएंगे, टोटल क्या हमने दिया है वो भी। और इसी तरीके से रिसिप्ट रजिस्टर्ड जितने भी हमने आज तक पेमेंट ली है बाहर से वो भी सारी यहाँ पे आ जाएंगी। और उसके बाद जनरल एंट्री, कॉन्ट्रा एंट्री जो bank to cash, cash to bank होता है, डेबिट नोट, क्रेडिट नोट जो बनते हैं वो, तो ये सारी की सारी चीजें आपको कहाँ मिलेगी, अकाउंट्स बुक्स में आके अकाउंट रजिस्टर्ड में। अकाउंट रजिस्टर्ड में आने के बाद पार्टी डे बुक में अगर देखना चाहें कि स्पेसिफिक किसी पार्टी का, जैसे मैं डी एफ एस का देखना चाहता हूँ तो उसका जो भी ट्रांजेक्शन रहा है, चाहे वो हमारी एंट्री का चाहे पेमेंट रिसिप्ट का, वो सबको डिटेल में दिखाएगा। अगर दोस्तों इस बीच आपको पी डी एफ चाहिए तो यहाँ पे देखिए ऊपर की साइड में मैंने अपने और भी आगे के जो सेशन है उसमें बताया कि आप यहाँ पे अल्ट ई करके भी निकाल सकते हैं, चाहे तो इसी पे माउस से क्लिक करके भी निकाल सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे कितने ऑप्शन आ रहे हैं हमें, तो मैंने यहाँ पे पी डी एफ पे एंटर किया। अब यहाँ पे क्वेश्चन है कि ये पी डी एफ जा कहाँ रहा है, तो पी डी एफ जो है ना ये इस लोकेशन पे जा रहा है जो आप ये देख पा रहे हैं। अगर आप इस लोकेशन को ढूंढ पाते हैं, फैच कर पाते हैं तो ठीक है, नहीं तो एक एडिशनल ऑप्शन और भी है। क्या है ये देखिए, एंटर एंटर करके मैं जैसे इसको ओपन करता हूँ तो जो भी आपका डिफॉल्ट ब्राउजर होगा उसमें पी डी एफ आपका ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद जो भी ब्राउजर है, जैसे आपके पास अगर माइक्रोसॉफ्ट का ब्राउजर है तो वहां पे सेव एज का ऑप्शन आता है, अगर आपके पास गूगल क्रोम है तो ऐसे डाउनलोड का ऑप्शन आएगा। तो आप जैसे ही डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो सॉफ्टवेयर पूछ लेगा कि कहाँ पे अब ये सेव करना है। अब जैसे मुझे डेस्कटॉप पे सेव करना है तो मैंने डेस्कटॉप पे क्लिक किया और उसके बाद फिर यहाँ पे मैंने पार्टी का नाम अगर चेंज करना तो कर सकते हैं और ये सेव कर दिया। अब मैं अगर अपने डेस्कटॉप पे ले चलूँ आपको तो डेस्कटॉप पे मेरे ये सेव हो चुका है। अब यहाँ पे ढूंढना पड़ेगा हमें डेस्कटॉप पे, ये देखिए ये हमारा जो है पी डी एफ है जो अभी हमने सेव किया है। तो इस तरीके से आप जो है सेव कर सकते हैं। अगर वो एड्रेस कॉम्प्लिकेटेड लगता है आप चाहें तो उसे चेंज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम पार्टी का डे बुक देख सकते हैं। अब इसी तरीके से अकाउंट समरी आपको देखनी है, daily balances, monthly consolidate summary देखनी है, ट्रांजैक्शन समरी देखनी है, तो यहाँ पे और भी जो है डिटेल में आप रिपोर्टें देख सकते हैं। अब आउटस्टैंडिंग में क्या है, कितना आपके पास जो है रिसीवेबल है, यानी बाहर से कितना पैसा लेना है, और बिल्स के कितने जो है पैसे पेंडिंग्स हैं आपके पास। और इसी तरीके से अमाउंट पेबल भी है कि आपको बाहर कितना पे करना है। देखिए हम एक रिपोर्ट चेक भी कर लेते हैं। अब मैंने इसे ऑल अकाउंट किया और आज की डेट डाल दी टिल। तो देखिए टिल मेरे को जो लेना है वो गुप्ता जी से दो हजार दो सौ बयालीस रुपये लेना है, और उसके बाद राम एंटरप्राइजेस से अट्ठाईस सौ बहत्तर, उसके बाद वर्मा जी से चौवालीस सौ चौरासी रुपये। तो ओवरऑल टोटल मेरे को बाहर कितना लेना है, मेरे को बाहर लेना है नौ हजार पाँच सौ अट्ठानवे रुपये जो बाहर से मुझे रिसीव करना है, इतना अमाउंट जो है मेरे को मिलेगा। उसके बाद अगर पेबल देखें कि मेरे को बाहर कितना पे करना है, तो बाहर जो है मुझे एक ही पार्टी को पे करना है एक सोलह सात सौ चालीस रुपए, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं।
तो इस तरीके से जितनी भी आपकी रिपोर्ट्स है, आउटस्टैंडिंग हो चाहे बैलेंस शीट हो, ये सारी चीजें। अब ये इंटरेस्ट कैलकुलेशन है, इंटरेस्ट में जो भी हमारे बिल्स आउट ऑफ पेमेंट्स हो जाते हैं या फिर आपका कोई इंटरेस्ट है किसी चीज से रिलेटेड तो वो कर सकते हैं, यहाँ पे इसकी रिपोर्ट मिल जाती है आपको। और डिपार्चर में जो भी इनकम टैक्स एक्ट से रिलेटेड हमें हमारी जो रिपोर्ट जनरेट होती है हम लेजर वाइज कर सकते हैं, तो यहाँ से आप वो जनरेट कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे जीरो है। उसके बाद स्टॉक स्टेटस, तो स्टॉक से रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं वो सारी आपको यही मिलने वाली है। अब जैसे आप चाहते हैं कि मैंने अब तक जितनी भी स्टॉक सेल करे उसके बाद मेरे पे क्या क्लोजिंग है, तो ये क्लोजिंग है। अड़तालीस पीस हमारे पास एसर मॉनिटर है, उसके बाद हमारे पास छिहत्तर पीस क्या है कीबोर्ड प्लस माउस का कॉम्बो, और टोटल कितनी क्वांटिटी हमारे पास अवेलेबल है, इतनी क्वांटिटी अवेलेबल है। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये हो सकता है कि हम अपनी वैल्यूएशन देखना चाहते हैं कि हमारे पे कितने रुपए तक का स्टॉक है। तो देखिए मैंने बताया कि यहाँ पे हर जगह पे आपको ऑप्शनल चीजें मिलती है, तो यहाँ पे है ऑप्शनल के अंदर शो वैल्यू ऑफ आइटम, तो मैंने इसे यस कर दिया और एंटर एंटर करके ओके किया। अब आप यहाँ पे देखिए राइट स्क्रॉल करेंगे, अब ये देखिए ये आपकी आइटम की पूरी टोटल वैल्यू है और टोटल वैल्यू नीचे यहाँ पे शो हो रही है कि दो चालीस दो सौ अस्सी रुपए का कितना स्टॉक है आपके पास और इतनी क्वांटिटी है टोटल। तो ये देखने के बाद दोस्तों और भी जो है डिटेल में रिपोर्ट देखनी है तो ऑल आइटम, अब यहाँ से आपने कितनी तारीख से कितनी तारीख तक देखना है और ये डिटेल रिपोर्ट है कि कितना हमारे पास इन हुआ और कितना हमारे पास आउट हुआ और ओपनिंग कितना था। अब ये देखिए जैसे कि आपको दूसरे आइटम में दिखाई दे रहा है कि इसका ओपनिंग हमारे पास पांच पीस था और स्टॉक इन जो है हुआ है हमारे पास पिछहत्तर पीस और आउट हुआ है चार पीस, आउट का मतलब सेल। तो ये सारी कैलकुलेशन करने के बाद हमारे पे टोटल ओवरऑल जो बचा है वो छिहत्तर बचा है। तो डिटेल में देख सकते हैं। अब ऐसे आपको ग्रुप में देखना है, जो हम ग्रुप बनाते हैं आइटम के अंदर, तो ग्रुप के अंदर देख सकते हैं कि जनरल ग्रुप में कॉम्बो है, एक सॉरी एक ग्रुप हमारे पे कॉम्बो है, कॉम्बो के अंदर ये है, और जनरल ग्रुप के अंदर जो आइटम है वो ये है। तो इस तरीके से आप जो है ग्रुप के अकॉर्डिंग भी देख सकते हैं। और भी आपको यहाँ पे एच एस एन, जैसे यहाँ पे एच एस एन वाइज लिखा है, एच एस एन वाइज देख सकते हैं, ग्रुप वाइज देख सकते हैं, क्लोजिंग तो हमने देख ही लिया, और टैक्स रेट वाइज भी देख सकते हैं कि अगर हमारे पास मल्टीपल टैक्स रेट के आइटम है, जैसे ये अठारह परसेंट के हैं, और भी अगर हमने बनाए होते बारह, तो वो भी हमें दिखाई देते हैं। तो इस तरीके से हम उसका भी जो है डिटेल रिपोर्ट देख सकते हैं। उसके बाद इन्वेंट्री बुक है। इन्वेंट्री बुक में जितने भी हमारे डे बुक, इन्वेंट्री में डे बुक जो भी हमारा स्टॉक आया गया, किस पार्टी से गया, किस पार्टी को आया, इस सारी डिटेल यहाँ पर है। अगर इनका पी डी एफ भी लेना चाहें जैसे कि मैंने बताया, तो आप इस पर क्लिक करके ऊपर पी डी एफ भी ले सकते हैं। तो ये हमें और इन्वेंट्री की डिटेल बुक और मिल जाती है। स्टॉक रजिस्टर्ड में पर्टिकुलर एक आइटम को ट्रैक करना चाहें कि हमारे पास ये इतनी तारीख से लेकर इतनी तारीख तक जो कीबोर्ड प्लस माउस कॉम्बो है कब कब आया और कब कब गया, तो ये स्पेसिफिक एक आइटम के बारे में बता रहे हैं। ऊपर आप देखेंगे तो हमने स्पेसिफिक ये आइटम सेलेक्ट किया है।
तो इस स्पेसिफिक आइटम के बारे में हमें इस चीज के बारे में पता चल रहा है। और उसके बाद आइटम मटेरियल सेंटर, अगर आपके पास मल्टीपल गोडाउन्स हैं तो उसकी रिपोर्ट्स हैं। अगर मल्टीपल आपके पास गोडाउन्स है, material centre, inventory register standard. अब इन्वेंट्री रजिस्टर स्टैंडर्ड में सेल के थ्रू क्या आपके पास इन्वेंट्री का ट्रैक रहा है ये आपको दिखाएगा। जैसे कि एसर फिफ्टीन मॉनिटर इंच का जो है ये राम एंटरप्राइजेस को सेल हुआ है, फिर उसके बाद गुप्ता को, ये इस तरीके से आपको और भी डिटेल रिपोर्ट देगा। तो यहाँ पे जो है और भी डिटेल में रिपोर्ट आप देख सकते हैं। अब ऐसे ही फिर उसके बाद इन्वेंट्री समरी, जिसमें आपको समरी दिखाएगा टोटल ओवरऑल क्या रिकॉर्ड रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका है जीएसटी रिपोर्ट। जीएसटी रिपोर्ट में आपको जो आना होगा वो जीएसटी रजिस्टर्ड में आना है। जीएसटी रजिस्टर्ड में आने के बाद और यहाँ पे आपको ये रिपोर्ट निकालनी है, G S T outward registered and G S T inward registered. Outward registered वो है जिस जो आपने सेल्स किया है। ऑल पार्टी पे एंटर करें, डेट डिफाइन करें, जैसे कि मैं चाहता हूँ कि मेरे को जुलाई की रिपोर्ट देनी है, तो मैंने यहाँ पे एक जुलाई और यहाँ पे डाल दिया मान लीजिए इकतीस जुलाई जुलाई और एंटर और एंटर एंटर करके इसको ओके कर दें। अब ये जो रिपोर्ट है इसमें डिटेल रिपोर्ट है कि पार्टी कौन सी है, कहाँ की, कौन से स्टेट की है और क्या हमने टैक्स रेट इनको सेल किया है, टोटल टैक्स वैल्यू क्या है इसकी, सेस है तो सेस क्या है, ये सारी चीजें यहाँ पे डिटेल में आ जाएगी। फिर आपको क्या है यहाँ पे एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लेना है सी एस वी। अगर आपको एक्सेल में एक्सपोर्ट करना है, सी एस वी लेने के बाद ओके करें और इसको ओवरराइट करते हैं अगर पहले से है तो। अब ये देखिए आपके सामने सी एस वी ओपन हो गया, जो आपके सी अकाउंटेंट को चाहिए होता है कि आपने कहाँ पे कितनी सेल करी है, किस पार्टी को सेल करी है, तो जो भी उसका जीएसटीएन नंबर होगा तो जीएसटीएन नंबर यहाँ पे आ जाएगा अगर कोई रजिस्टर्ड पार्टी है तो। टोटल ओवरऑल क्या सेल है, ये सारी चीजें जो है यहाँ पे मेंशन होके आ जाएगी। अब जो एक्सेल जनरेट हुआ है इस पे फाइल पे क्लिक करके सेव एज करके इसको जहाँ पे भी सेव करना चाहें आप कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपकी जीएसटी की जो सेल्स की रिपोर्ट है वो निकल गई। अब ऐसे ही नीचे जो है इनवर्ड है, इनवर्ड जो है आपके परचेज की रिपोर्ट्स है, तो ऑल पार्टी पे आप एंटर करके यहाँ पे भी डेट डिफाइन करेंगे और वो उसके बाद आपकी रिपोर्ट जनरेट करेगा सॉफ्टवेयर। अब यहाँ पे इसको भी एक्सपोर्ट करने के लिए सीएसवी ही सिलेक्ट करें, क्योंकि एक्सेल सिलेक्ट करेंगे तो एक्सेल से ये नहीं निकलेगा, सीएसवी से ही निकलेगा। और उसके बाद और भी जीएसटी की रिपोर्ट्स हैं यहाँ पे, जैसे टू ए, टू बी, तो ये बहुत सारी रिपोर्ट्स है, बट जो ज्यादा जरूरी है जो आपको भेजनी है वो यही भेजनी है, सेल और परचेज। और बहुत सारे इसमें ऑप्शन है जैसे वो वर्क नहीं करेंगे, जैसे यहाँ पे हम जीएसटी रिटर्न पे आए तो ये कह रहा है कि पहले सॉफ्टवेयर परचेज करो, तो जरूरी भी नहीं है कि आप इसको यूज करो, क्योंकि आप खुद से तो रिटर्न करते नहीं है, आपको अपने सीए अकाउंटेंट को देना है, तो आप जीएसटी रिपोर्ट्स में आके जीएसटी रजिस्टर्ड और इनवर्ड आउटवर्ड की जितनी भी जो रिपोर्ट्स है वो आगे आप भेज दो, ताकि आपका सीए आपका अकाउंटेंट अपने सॉफ्टवेयर में उसको इम्पोर्ट या मैनुअल जैसे भी करके वो करना चाहे वो कर सकता है।
उसके बाद यहाँ पे एम I S reports में आके कैश फ्लो देख सकते हैं, फंड फ्लो देख सकते हैं क्या चल रहा है। जैसे कि कैश फ्लो पे हमने एंटर किया ऑल मंथ समरी, तो ये कैश फ्लो है हमारा जून का, जुलाई का, तो सारे मंथ वाइज आपको यहाँ दिखाएगा। सेल एनालिसिस में अब आपको आइटम वाइज सेल देखना है, पार्टी वाइज सेल देखना है, तो और भी ये जो है अलग अलग डिफरेंट टाइप की रिपोर्ट्स आपको यहाँ पे मिल जाती है। एक तो आपको यहाँ पे मिल ही रही है कि आप अकाउंट समरी में जाके या फिर अकाउंट्स में अकाउंट रजिस्टर्ड पे एंटर करके बेसिक चीजों को देख सकते हैं। तो ऐसी और भी डिटेल रिपोर्ट आप जाके इसमें देख सकते हैं। जो लास्ट में हमने ओपन किया सेल एनालिसिस और परचेज एनालिसिस, तो जैसे आप सेल परचेज एनालिसिस में जाएंगे तो सेम चीजें आपको मिलेंगी। और फिर आपको बस जैसे हम पार्टी वाइज सेल देखना चाहते हैं, standard date voucher all party और डेट वाइज, तो हमने यहाँ पे एंटर किया और डेट यहाँ पे मेंशन कर दिया कब से कब तक और ओके कर दिया। तो ये देखिए ये डेट ये डेट वाइज हम अब यहाँ पे सेल देख पा रहे हैं, पर यहाँ पे ओवरऑल हमें समरी ही मिलेगी, तो समरी आप यहाँ पे देख सकते हैं। और भी अगर आपको रिपोर्ट्स की नीड है तो आप इस पे एंटर करके जो है अपनी रिपोर्ट को और भी फिल्टर कर सकते हैं। जैसे कि अकाउंट है, मर्ज अकाउंट है। अब जैसे आप चाहते हैं कि मुझे स्पेसिफिक एक आइटम के बारे में जानना है क्या सेल है, तो आप सेल एनालिसिस पे जाके आइटम वाइज की रिपोर्ट देखेंगे। पार्टी का जानना है तो पार्टी वाइज रिपोर्ट देखेंगे, ग्रुप का जानना है तो ग्रुप वाइज रिपोर्ट देखेंगे। तो और भी डीप एनालिसिस करके आप यहाँ पर अपनी रिपोर्ट को देख सकते हैं। तो ऑलमोस्ट जो आपको रिपोर्ट चाहिए अपने काम करने के बाद कि हमने क्या सेल्स करी है, क्या परचेज करी है, किन से कितना लेना है हमें, किन को कितना देना है, क्या जीएसटी का हमारा ट्रैक है, क्या रिपोर्ट्स है, तो ये सारी चीजें जो है आपने इसमें समझी है। और अगर फिर भी इसमें कोई क्वेश्चन है आपका तो मुझे आप कमेंट करके जरूर बताएं कि हमें ये भी रिपोर्ट देखनी है, तो हम उसके बारे में भी आपको बताएंगे, समझाएंगे किस तरीके से आप उसको देख सकते हैं, या फिर आपको पाथ यानी कि उसका लोकेशन शेयर कर देंगे कि इस जगह पे जाके आप ये रिपोर्ट देख सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलती रहे। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें क्योंकि आगे की और भी जो वीडियोस है आपको मिलने वाली है। और दोस्तों अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है जो Busy Express hundred percent free billing software है, तो उसको जाके भी आप जो है डाउनलोड करें, एक्टिवेट करें। इसका वीडियो जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको आई बटन में मिल जाएगा, तो जाके जरूर चेकआउट करें। Thanks for watching.